करके हाँ पर बता सकते हैं कि यांसर कंसा सही है आप आपसे स्वाइब एक फिर से स्वागत है रूप एक नटिक फिजरावाद बंद कर रहता हूं आज जो आपके स्टार्ट करने वाले अपनी क्लाफेज ठेक है कौन सा अपने फिर देखा होगा माहरासन सायद लिखा वादर कुछ इस टाइप से तो यहां पर लिखने का मतलब है कि मैरासन क्लास का मतलब ही होता है कि पूरा मतलब मेहनत से ठीक है जब रहे है वह सब ठकने ठाटरी भी आकि मोआल की ढिखत्म हो जाए लगे कि है रटो सब करने ही हो गया सुद कि अब आवर इमत नहीं पढ़ने की तो उसको महरासम बोला जाएगा ठीक है तो आज हम लोग वही काम करेंगे देखते हैं कहां तक कुस्टन सौल्व होता है कुसिस करेंगे कि पहला वोला जो समेश्टर आपका पूरा उसको सौल्व करा दिया जाए एक ही क्लाफ में बस एन करेंगे और अपने आपको भी आप यहां पर चेक करेंगे कि मैं कितना सही कर पा रहा हूं ठीक है ते चीज़े होगा हम और सबसे पहले चीज की कुस्टन स्टार्ट करें उससे पहले एक बर मैं चाहूंगा कि सभी लोग इस वीडियो को सेर कर दें ठीक है संख्या काफी कम दिख रही है तो एक बर थोड़ा सा सेर कर देंगे ना फिर मजाएगा करने में ठीक है तो थोड़ा से मैं आप लोगो दस सेकेंड का टाइम देता हूं मैं भी मुंबाइ पर देख रहे हूंगे निचे सेर का उप्सनार आ रहा होगा सेर पे क्लिक किजिए और जो भी गुरूप होगरे में जुड़े हुए है अपने अपने आइटे उगरे में वहाँ पर जो आप सेर कर सकते हैं ठीक है चलिए पहले मैं कर लेता हूं फिर आप लोग कीजिए दे है चलिए पहले क्वेशन का आना सुरू हो गया है काफी लोगों ने यहां पर रंजन कुमार है बी बी पूरा इदम हिंदी में लिग दिया है इनोंने बहुत बढ़िया एक एम गेमर क्या यह तो यह सभी लोगी तो बहुत गड़बड़ है मैं देख रहा हूं जितने बहुत बढ़िया है अगला कुस्टन है यहां पर देख रहा है कि इस अन्मिवारे प्रतीक का नाम बताए ठीक है अब यहां पर पता चलेगा कि कितने लोग पेल्द समझ करके पढ़ते हैं और कितने लोग रेट करके पढ़ते हैं आलागी यहां पर ऑप्सन देने के जुरवत से आप लोग आपूर बताईएगा कोस्टन नंबर लिखेगा उसके बाद लिखेगा ृधिक है कि कोस्टन नंबर दो लिख करके फिर आगी लिख कौँ स्वाब देना है ति नमबर दू का भी बिट्टुकुमार इतेज पूनम प्रतीक बिनोध बिनोध ने दो का यह दे रखा है प्रतीक ने नहीं बताया है कुछ लोग बी बता रहे हैं दीपक प्रतेल भी बता रहे हैं ठीक है रोड़ दो आपसां कैं यह और कुछ वाले हैं यह खालाप की हो गाने थोड़ा सबॉ cripple मानारा हुआ क्षचन बैंक में नहीं के जो 북 है नहीं के जो दूंभ का मतलब इस्टॉफ ही लिखा है किया लिखा है सब करद अगर सबस्क्राइब और वाला होगा रास्ता थे लेकिन निम्मी ने अपने बूख कर दिया और अपने कुष्टन बैंक में भी यह वाला सही किया है कि तो इसलिए अंपर दोहां है आपको बता दी कि यह भी है और झालते सिंबल दूसरा होता है इसे जो गना होता है यह सब्सक्रांद चलेए फ्टोष्टन पर चलेंगे कि एक्जाम में आई जाए है कोई बात ने आगे देखते हैं अगला कहा रहा है जो अलंग सी लिक्विडिबल ठोट को वर्गी कृत किया जाता है ठीक है फ्लेम लिक्विड वाला पूछ रहा है तूसे किस वाले क्लास में रखा गया आप जानते होंगे ना आग जो होती है हम अगला टाइप हमन्स वाला कर रहा है ठीक है यहां पर प्रतीक बाला जी पर में कायों करें दो मेरे ख्याल से पेपर में पेपर की बात की जाया है तो और आपकले ऑला करें आपकले एघरा पर रहता है तो कर को ज्या ठीक है इस सब् susması नमर सब्सक्ति को च्योंग से लिक्विड वाला उसको किस में रखा गया है आपकी आग चार है ने क्लास A, क्लास B, क्लास C और क्लास D यह वाले में हम लोग लकडी कागच होगर है रखते हैं ठीक है तीसरे का भी तीसरे का भी काफी लोग दे रहे हैं यहाँ पर आंसर बहुत बढ़िया तस नहीं है ऐखते हैं सही जारे हैं पर बिलकूल एक दो लोग यहाँ पर एक कोई है है मंद पाठे लें टी पर जा रहे हैं जो कि बिलकूल गलत बात है औक धैसन होगा यह हुगकड वाला कौन सा होगा और सफन बैस का अगला क्वसन आप लोग सामने हैं तत्काल जीवंद अच्छक यहां पर दिख रहा होगा आप लोगों प्रक्रिया कौन सी है ठीक है जो कि चोट लगने पर तुरंट पहले क्या किया जाता है उसको पूछ रहा हूं जो तुरंट इसका की जाती है जो आपका वहां पर उसके लिद्धिख भाल के लिए किया जाता है तो क्या कहते हैं उसको कि कुश्चन नंबर चार को स्ट्राइब लिख करके फिर आंसवर दीजिए तब समझ में आएगा ठीक है कुछ लोग पीछे ही रह जा रहे हैं कुश्चन नंबर लिखिए उसके बाद आंसवर दीजिए ठीक प्रुषी तंकीत बहुत बढ़िया अंसवर आ रहा है बिल्कुल सही आंसर है एक किनों ने ताला वला बना दिया है कि लॉक किया जाए गोल्डेन मैथमेटिक्स बिल्कुल सही सही है सबका अंसर सही आ रहा है अंसर नंबर एच सही होगा फर्स्ट एडड बोलते हैं क्या दिख रहा होगा प्रस्ट नंबर पांच जयां से देखिए और आंसर देजी आप लोग सिम्बल का पूछ रहा है स्प्तिख का नाम बता है या सिम्बल देखा और इसका आपको नाम बतारा है कि इसकूल है गारडेड है अनगारडेड है क्या होगा कुस्टन नमबर पाँच थीक है पांच लिखिए फिर ना पहले पांच लिखिए question number 5 फिर answer देजिए 5 का C, 5 का C, C, सही है काफी लोग C वाले answer पर जा रहे है 5 का C, unguarded ठीक है बिल्कुल सही है 5 का C होगा आपका unguarded और एक बाद थोड़ा सा like बटन दबा देजिए आप लोग ठीक है थोड़ा सा और मजहा आ जाएगा लाइक बटन इस ट्रेंग के बना होता है वही पर इसे दबा देजिए ठीक है यहां पर देख रहे हैं बना हुआ है इस सिंबल में न और यहां पर जिस जहां पर भी जो रेलियो तो आप सों सी सही हो जाएगा है यहां पर जैसे भी यहां ट्रेंड मने आती है मतले यहां से ट्रेंड आएगी जाएगी और आपको अपना खुद ध्यान लखना है काफी लोग ने बढ़िया अंसर भी दिया है यहां पर ठीक अगला कोशन देखिए आप लोग लकडी की अगनी कागज कपड़ा यहां पर रहेगा कपड़े के कारण लगिया किस प्रकार की क्लास के अंतर गरता थी अभी मैंने पीछे बताया भी इसका तो आंसर आप लोग को तुरन देना चाहिए पीछे अभी मैंने बताया था पांच का नहीं छे पर आईए आप लोग कोश्चन नमबर छे पर ठीक है कोश्चन नमबर छे का ए सीवांत रितिक ब्रिजेस मनेस बहुत बढ़िया सबका ओप्सन बहुत बढ़िया जा रहा है सही है यह तो यहार मैं देख रहा हूं कोई गलत आंसर दे नहीं रहा है यह तो बहुत अच्छी बात है हाँ यह दूसरा प्रिंट आउट लेकि आप लोग बैटे विए हो पीडिया पॉला और वहां से टिक मार रहे हो ऐसा कर रहे हैं तो बहुत बात है ठीक है आज आप लोग अपने आपको यहां पर चेक कर सकते हैं लें कि आपके सेयारी कितनी है रही कोईशन नंबर चेका क्या होगा और अपन ए सही हो जाएगा क्लास A लकड़ी का अगर चेंज जो आग होती है क्लास A में आती है वी वाले में लिक्विड आती है जैसे कि डीजल पेट्रोल में जो आग लगती है सी वाले में गैस वाली आती है गैस में जो आग लगती है और डी में जो हमारा मेटल में लगी आग या फिर इलेक्रिक के क्लास को कब चलेगी सब कर चलेगी ठीक है लगत तो राय सर बोले कल चलेगी चलिए अगला कोस्टिन देखिए आप लोग कोस्टिन नंबर साथ कि जल्दी जल्दी सब्सक्राइब करेंगे ना टाइम नहीं लगा ना फटापट आगे बढ़े जब सकेंड पंदन सकेंड में आप लोग आइंसर देजिए दो सकेंड में टिक कर दूंगा फिर आगे बढ़ जाएंगे ठीक है चलिए ठीक है कोशिन नंबर साथ का भी कारबन सब्सक्राइब करेंगे आगे बढ़े ठीक है आप पीछे रहे गए हैं साथ का कुश्चन चलना है साथ कभी साथ कभी ए मुकेस जमाल अद्दीन अंसारी स्मार्ट रोहित प्रतीक पूनम बहुत बढ़िया बहुत सही जा रहा है यह सब लोग एंसर सही दे रहे हैं बिल्क क्लास बी की आग बुझाने के लिए यूज किया जाता है ठीक है साथ का सी वाला बिल्कुल गिलाता है साथ कभी एंसर सही होगा है यह जो की बिजली की आग बुझाने के लिए यूज किया जाता है किसके लिए क्लास बी की आग बुझाने के लिए बिजली की आग बुझा नमबर 8 दो कोस्चन नमबर 8 के साथ है करों तरिक ब्यौसाइक खत्रों के अंतरगत आता है निलिए फटा फट जोब दीजिए ना सनम्बर 8 कुस्चन लिखें जो रहे हैं उसमें मंजाने जाने रहा है उसके आगे पर लिखें ए सही है ठीक है पहले question number लिखेंगर उसके बाद जवाब दीजिये 8 का D ॥ प्लास का डीज यहां पर कॉन सा होगा यह आंतरीक भी आफाइग खत्रे दखी यहां तरीक चा मतलब क्या मेकेंकल मतलब मसिनरी से जुड़ी वी चीज़, याद रहगा ठीक है मतलब तो उनसे हमें क्या होगा यहां तो इसे हमें क्या होगा तो यहां पर आपका बिल्कुल सही है नेज्ट पर चलेंगे आप लोग तो बिल्कुल तयार हो यार कोई दिक्कत नहीं मैं देख रहा हूं काफी बच्चों का एकडम सही जवाब आ रहा है मैक्सिमम लोग बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं एक दो साय दी गल्सी से दीखें मुझे गलत वलत आंसर दीखी नहीं रहे हैं सब बिल्कुल सही दीख रहा है अगला वला कोस्टन आपके सामने है फटा फट जवाब दीजिएगा कोस्टन नमबर 9 ठीक है गायल ब्यक्ति के रख्ष्राव को कैसे रोके जल्दी जल्दी जवाब देजिए सिवान्स राजो कमल ओफसियल एक है कमल ओफसियल एक है सर फिटर सेकेंडियर की मैं रसन क्लास अपलोड कीजी ठीक है जल्दी करेंगे पहले एक तो हो जाए बारी बारी जिक्रएंगे सबको घरेंगे ठीक है बिन एपाल नो करड़ी नो करड़ी बहुत से डीवला सही है गया अभी मैंने देखा भी नहीं है गायल गट्टी के रख्ष्राव को कैसे रोके काफी लोग नो करड़ी आंसर पता रहे हैं ये आकाज गुपता जी करें मेरा भी नाम ले लिजी है सर, D वाला सही है, बिल्कुल सही जवाब दी आपने भी, ठीक है ये कौन है, अंकुष जी करें समेश्टर 2 की क्लास कब होगी, 1 वाला खतम हो जागे तब न 2 की होगी, ठीक है नाओ काड़ी, बहुत लोग, बहुत बढ़िया, आकास का भी एंसर बिल्कुल सही है, सूरज, आसेस, प्रतिक, प्रतिक, अच्छा ठीक है, इनका एंसर पहले भी सही आया हुआ, तो अभी भी सही चल रहा है, बिल्कुल अच्छी बात है, option D सही हो जाएगा, कि घाल बैक्ती के रख्ष्राव को कैसे रोकना होगा, जहां पर किसी बैक्ती को चोट लग गई हो, तो उसकी बात करा कि उसको रोकते कैसे हैं, तो हम लोग हाथ तर दबाओ देते हैं, कहीं पर चोट लग जाती है, आप जनरली भी देखते हैं, आथ हो गरें, मैं हमारे चोट लगते हैं, हम क्या करते हैं, अंगली को आथ से तेजी से दबा लेते हैं, जो दबाते हैं, तो खून वही पर बहार आ रहा होता, तो लुधा ओंपे जम जाता है, फिर वहां पर खून आना बंद हो जाता है, तो हाथ से दबाओ दिया जाता है, पकड़ा जाता है, तो उसी को लोग को कहते हैं, क्या कि दबाओ दे, और रख़आव को रोक दें, ठीक है, रिमोट ते ही आगे पूराएं कि थीक है कि को से नमबर दस चलिए दस वाले प्याज़ाज़े पटापट को से नमबर दस कि इस चीन का नाम के यहां पर आप लोग देख रहे हैं एक बच्चा यहां पर दिख रहा है जो की ऐसे रास्ते पर जा रहा है मतलब रोट को क्रास कर रहा है रास्ता बना हुआ है इस वीट तो बढ़ा है है ठीक को दुबर भास लिखाव हो जा रहा है ना तो यह दह्किए फटा फटा अंसर दीजिए इसका आप लोग कुस्टिन नमबर 10 जल्दी जल्दी 10 का यह 10 का डी कोंग दसका यहां पर आंसर देदिया है दसका उपर चला गया कोई बात ने दसका डी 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 है क्या पैदल चलने लोगे आपके हाइव गंद क क्रीघ कोई यहां से क्रस कर रहा है कोई वहां से ड़सक कदम हो कर दो दिक्कत हो जाएगी तो आप ऐसे line ये बनी होती है, रोट पे क्या होता है? जैसे इस रोट जा रहे हैं है तो यहा बीच में ऐसे line ये बनी होती है, जहाँ line बनी होती है सिर्फ वहीं से अम refin land को इस पार से उस पार cross करते हैं इसको zebra crossing B क्रोसंग te wauna बिल्कुल सही है अगले question पर चलेंगे आग लंगने के तीन कारख क्या है फटाफट जवाब दिजीएगा कि आग किसकी जैसे लगती है क्या तीन चीज़ें उपस्तित रहेंगी तो आग लगेगी बहुत ही आसान question है question number 11 ठीक है जल्दी जल्दी देखिए question number 11 question number लिखिए और जवाब देजिए पड़ाग ठीक है सर आप comment पढ़ना बंद करें कौन के रहा है बिने करें ठीक है मैं और जल्दी जल्दी करवाने कोशिस करता हूं कि दस कड़ी एकाउन करें सबसे अपसे प्रजापती 11 का यह 11 का यह 11 का यह बिल्कुल सही 11 का यह सही जा रहा है आरके जी कह रहा है मैं लाइक कर दिया सर ठीक है बाकी लोग भी लाइक कर दे जिन्नोंने अभी तक नहीं किया हुआ है उसके बाद आगे चलते हैं और मज़ा आएगा बिल्कुल सही जा रहा है 11 का यह ठीक है आग लगने के लिए इंधन उस्मा आक्सिजन तीनों चीज़े उपस्तित होना जरूरी है आग इंधन और उस्मा इंधन उस्मा और आक्सिजन भाई यह तीनों चीज़े रहेगी तभी तो आग लगेगी इनमें तो कोई भी अनुपस्तित होगा तो आग वहां पे नहीं लगेगी एका कोशन पूछ रहा है झालने गटन थीना, है यह but अग अगंति करहें वह चीज़े पूछ रहा है जो होता है जब हमें चोट लगती है जब किसी ब्यक्थी को चोट लगे तो चोट लगने के बाद चोट लगने के बाद क्या होता है कि जो सबसे पहले हमें 30 निट जो पहला होता है जब आपको चोट लगेगी तो उतना ज़ली आप हॉस्पिटल पहुच जाए तो उतनी अच्छी बात उतना ज्यादा आपकी बचने के संभावना अपने मुवी में देखा मुवी होगर हम द जाती ठीक है इसका मतलब जो सुरू में चोट लगती तो जो सुरू का आदा गंटा होता है न वह मरीज के लिए जिसको चोट लगी वह इसके लिए बहुत ही जरूरी होता हुआ उतका जल्दी से जल्दी पहुचेगा उसके बचने के चांसे उतने ही ज्यादा होंगे तो ठीक है question number 13 चलिए पटापठ से जवाब दीजिएगा कार या स्थल पर दुरुगतना से बचने का कदम क्या है question number 13 यह कोई है कह रहा सर मेरा भी नाम ले लेजिए पहले आप अपना नाम तो सही लिखिए FF Gaming NQY यह कोई नाम है पहले नाम तो है सही करो ठीक है question number 13 तेरा का C कुछ लोग 6 का अभी अंसर दे रहा अभी तक 13 का C 13 का C 13 का B भी आ रहा है तेरा का A भी आ रहा है तेरा वाले में हैता कि आज हो काफी confused हो कार यासल पर दुर गटना से बचने का पहला कदम सुरच्छा उक्राइब पहला कर चीजों को अपनी तरीके से करना सुरच्छा साउधानियों का पालन करें है यह उसीमा वर्यक्त के सबस्ता से सांबर और मैं जी इंग्याद झेंगे गाले कोश्चन पर चलेंगे पर जवाब दीजिए ठीक है, नाम लेने में काफी टाइम लग जाएगा ना, हमें क्वेश्चन जड़ी जड़ी सॉल्व करना है, यह प्रतिक क्या दर्साता है, यहां पर सिंबल बना रहा है, चलिए इसका जड़ी जवाब दीजिए, अभी शुरू में इस टाइप का क्वे क्वेश्चन आया हुआ था क्वेश्चन नमबर 2 पर ही, हम लोग थोड़ा सटक गया थे हुआ, मैं आपको बताया विदा चीजे, उसी टाइप का क्वेश्चन देखे, यहां पर आ गया है, यह प्रतिक क्या दर्साता है, क्वेश्चन नमबर 14, 14 का B, 14 का A, 14 का A भी बता जब कि मैंने आपको बताया था, कि सही आंसर क्या होगा, इसका मतलब होता है, इस लिए हम लोग इसका गिवा राइंसर सही कर सकते है, ठीक है, हलांकि पर चलेंगे अगला देखिए को सब्सक्राइब कर दिब्बे का कलर कोड क्या है यह कह रहा है कि जो बेकार कागच उनको रखने के लिए जबबा होगा डस्ट बीन होगा डस्ट भीण डखते हैं तो किस कलर क्या होगा गर अलग साभाई को रखने के लिए अलग अलग कंई से वाले क्या ऐसा नाल यह क्या डालना है? तो जो कई सफाइब अलग तो निकालने जाए गए तो इसको हात में चोट लग जाएगी. इसलिए सब अलग अलग टाइप के उसको डिस्ट्टिब्यूट किया ओता ऑफायक लिए और बाटा गया होता है कि कौुन सा किस कलर कोई है बिट्टू है तेरह कसी हो तो तेरह पे हैं कुछ लोग पीछे रहे गए हैं मुबाइल में आगे फारवट के दिए ठीक है आप लोग पीछे चुड़ गए हैं पंद्रक अभी पंद्रक अभी यह हरी साइट यही करके हैं इनका भी है सही आ रहा है एंसर ब्लू बिल्कुल सही ऑप्सन भी यहां पर सही हो जाएगा अब कागच के लिए क्या होता है नीला लाल किसके लिए होता है तो देखे याद करने कमेंड तरीका भी बता था जब मैं पढ़ा रहा था पीछे क्लासे तो आप देखते हैं उनके मार्केट में जाते हैं तो फलाव गर जो भी कुछ खाने होले समान करते हैं तो उसको काले पॉल्टिन में दिया जाता है ताकि वह दिखे न तो यहां पर उससे याद आजाए आपको काला कलर किसके लिए होता है खाद्य समागरी के लिए किसके लिए खाद्य समागदी अगर हो तो उसको काले कलर की दस्क्रिवीन में डालते हैं ठीक है ठीक है बिल्कुल सही अगले क्वेश्चन पर चलेंगे भाई ये राम को ने कह रहा है सर आप पहले फोन का बंद कर दें फोन बंद हो जायाएगा तो फिर मुझे कमेंट नहीं दिखेगा ना फोन बंद हो जायाएगा तो मैं कमेंट कहां पर देखूंगा ठीक है एक कोश्चन आपके सामने है इसका जवब आप लोग दीजिएगा कोश्चन नमबर 16 या रोट साइन किस सब्सक्राइग आपके सामने चारों आपसन ने फटा-फटा से ुख में प्रूश रहा है इक पंकस्ती लाइप क्लास कर पर चलता है थो लाइप क्लास हमारे जिए 7 बजे से चलती है जैली साम को 7 बजे कोई दिख रुटि इस संभी मली खान थील वाली टंकी का आप लोग पहरे। तरह कर दिखा रहा है कि इपर पफ़ाये को नियुक्त है इससे इसने के इस से ऊपर जाते जाएंगे इस पर जाएंगे इस पर जाएंगे तब भी दिल्ली पहुच जाएंगे तो अलग लग रहता है तो अमें क्या देता है रास्तों पर देखते हो बोट लगा होता है तो हमें जानकारी दिया कि इधर जाने पर क्या हमें मिल लग मतलों अभी इंफर्मेशन हो गया तिसलिए जो दोनों फिगर है किसकी साइन होगे इंफर्मेशन साइन हो गया अगले कुश्चन पर चलेंगे है ठीक है जोलन सीला और बैने और तरल के लिए किस अगनिसामा की अंत्रा उप्योग किया जाता है मैं पहले बता चुक हूँ पीछे कुश्चन नंबर 17 का जवाब दीजिए आप लोग 17 का एक को ने सबसे पहले जवाब आया है कमल दीप जीगा कमल दीप ने सबसे पहले जवाब दिया 17 का ए लग रहा मैंने उस पर टीक भी कर दिया है तो यहां पे चलिए सही है बिल्कुल सही अंसर है फो मिक्शिंग उसर कि अगला कुश्चन आगया आपके तामी चीकिस्ता के ABC में एक दर्फाता है तो उसमें यह हमारा क्या बताता है जिन लोगों ने प्लासेज पहले किया होगा 500 कुश्चन वाला सीरी जो यह नॉर्मल हो तो उसमें आपको पता चल जाएगा ना उसमें मैंने बताया था सारी चीजों को खटापड बताएगा कुश्चन नंबर 18 18 पर आ जाएगे आप लोग फटापड कुश्चन नंबर 18 ठीक है 18 कई 18 कई 8 राजी बंगाली कॉण को काफी लोग है बहुत बग्णिया एक का अरवे क्या होता है औहर एल ठीक है कि का मतलब क्या होता है ब्रीथिंग कि का मतलब शाँ लेना और दर्सी का मतलब हो था है ब्लड का सर्कुलेसं बराबर बना एथ हरह किसी को चोट लग जाए तो सबसे पहले देखा जाता है कि एर वे उसकी वायू मार्ग सही है नहीं वह सही से सांस ले रहा है नहीं ठीक है एर वे का मतलब है कि जैसे कि कराना है कि हम चेक करते हैं कि प्रॉपर सांस ले रहा है नहीं नहीं ले रहा है और जो लोग यहां पर जवाब दे रहे हैं बिल्कुल सही जा रहा है बिट्टो जी बी-बी-बी नहीं रहेगा भाई सबसे पहले आंसर देते हैं तो अब मैं वही करूंगा जो सबसे पहले आंसर देगा उसका नाम लोंगा और आगे बढ़ जाओंगा ठीक है चलिए अगला क्वेशन आपके सामने हैं आप लोग कोस्चन नंबर लिखिए उसके बाद जवाब दीजिए कोस्चन नमर सबसे पहले जवाब आया है उसके बाद अच्छा थैं ठीक है सबसे पहले में मैट्रियल को तोड़नी की प्रक्रिया क्या है 19 का C सही है जमाल अबदीन 19 का C बिल्कुल सही कमपोस्टिंग आप्शन C क्या हो जाएगा जए भी कंपाउंड मैट्रियल को तोड़ना है कमपोस्टिंग चभी रिशायकलिंग होता है जहां हम उन्हीं चीज़ें को दुबारा यूज करते हैं लैट, फिल्स में क्या होता है कि जो बेकार मैट्रियल है जमीन में गड़़ आ खोदा जाया और उसमें भर करके दफना दिया जाय लैट, फिल्स क्यालाता है लैंड का मतलब जमीन, फिल्द का मतलब भर देना, किसे बर देना, कुड़े कबारे से, जो हमारी बेकार चीज़ है, उनसे बर देना, लास्ट है बर्निंग वेस्ट मैटरियल, मतलब अपसिश पदात जलाना, जो बेकार चीज़ है, उनको जला करके खतम किया जाए, तो बर् प्लास्टिक कच्रा बीन के लिए कलर कोट क्या है कि कोस्टन नमबर 20 प्लास्टिक कच्रा बीन के लिए कलर कोट क्या है तो उसे किस कलर के डस्ट बीन में रखेंगे उसे किस कलर के डस्ट बीन में रखेंगे बीस काड़ी और सलान मुल्ला रूपक रजाक आई टी रिलेटेड एक कुछ और है राई सालम नाम है इनका कह रहे हैं ठीक है बीस काड़ी आंसर बिल्कुल सही पीला देखी इसको याद रखने का एक तरीका भी है मैंने बताए भी तक अपने वीडियोज में कि पीला और पॉसे प्लास्टिक पर से पीला ऐसे आपको याद रहेगा कि प्लास्टिक को पीले कलर के दश्कबीन में रखते हैं ठीक है ठीक है अगला है देखें रेट वाला किस लिए है मेटल के लिए है नीला वाला कावज के लिए हरा वाला काच के लिए हमने पीछे बात किया था आगे कोश्चन की तरफ चलेंगे आकाज जी कह रहे हैं मुझे सिर्फ आपकी वज़े से 500 सारे सवाल याद है बहुत अच्छी बात है एक्जाम में भी आप लोग बढ़िया पर्फर्मेंस करके आई यह मजा आएगा सूरज जो आप कोश्चन पूछ रहे हैं चले आपका वहीं पर मैं रिप्लाई करूंगा थोड़ा उसे मैसेज ज्यादा आते तो मैं सारे मैसेज देख नहीं पाता हूँ ठीक है इधर थोड़ा आप लोग जानते हैं एक्जाम होगरे चल रहा है न तो थोड़ा और कम समय मिल पाता है ठीक अगला करा फाइल में एक्ज रूप में चिनीद वाग को नाम दे इसका जवाब देजीगा 21 का एंटर क्या सही होगा 21 का ए जिन लोगों ने 21 का ए जवाब दिया है न वो पीडिया फ्रटने वाले लोग है जो 21 का ए जवाब दे रहे हैं जो की गलत है 21 का ए ज इसको पूचा होता मonceने होता तहुआररा जो थ्यास के भाग होता है बिला दातों के बज जाता इसको हेल कैशते हैं यह हमारा टैंग है फेरूल का उन सा यह वाला जो सी है फेरूल हुआ यह वालब आग होता है इसको फेरूल कियते हैं और फाइल की लंबाई प्वाइंट से ले करके हिल तक होती है यह फाइल की लेंज होती है लंबाई होती है तो यहां पर ऑप्सन भी सही होगा टैंग यह आपके निम्मी में एंसर गलत दे रखा है निम इम्रान आलम, चलिए ठीक है, सही जवाब आया आपका इम्रान आलम, एक ट्राइ स्क्वाइर का उप्योग क्या है, ठीक है, 22 का ये सबसे पहले नाम आया, किसका मुन्ना कुमार यादव, बहुत बढ़ी हाँ, मौक टेस्ट में हील आंसर देता है, हील आंसर दे रहा थे, बिल्कुल गलत है, मैंने आपके सामनी अभी बता दिया ना, कि किसको हील कहते हैं, किसको टैंग कहते हैं, तो आप लोग टैंग वाला सही कीजिए, ठीक है, हील से कोई मतलब नहीं है, 22 का, ए, ट्राइस्पायर को यह क्या है, ट्राइस्पायर आपका इस टाइट से होता है न, एक इसलिए बलेड ओती है, और इसलिए जोब का समकोट चेक करने के काम आता है, किसी भी जौब की दो बुज़ाये, एक दुसरे से लपन धूज gesture कर है या या नहीं, यह ट्राइस्पायर के दौरा चेक किया होगा ठीक है अगले कुश्चन पर चलेंगे जवाब दीजिएगे आप लोग कुश्चन नंबर 23 कौन सी मार्किंग मीडिया जैरीला है बहुत ही आसान कुश्चन है कौन सा मार्किंग मीडिया जैरीला है अब बहुत पीछे हो आप लिए जैरीला है यह अलगी जवाब कहां दे रहे हैं अभी बहुत पीछे हो आप ठीक है जो लोग गाव पे जो कमेंट किये थे ने गाव पर टिंचल लगाए है तो क्रिप्या वीडियो आगे बगाए हैं क्योंकि आप बहुत पीछे रहे गहे हैं ठीक है बहुत सही तेजिस का सी एक बच्चा यह है प्रतान तेजिस का ए भाई आप कहां हो बिल्कुल गल दिशे हूं करी के जहरीला भी है मार्किंग मीडिये आप से सब्सक्राइब करें ने स्फोफने में अधिक समय लेता हैं ऊधिक समय लेता है पर्षियन ब्लू इस medications कि यह बहुत बड़ी कमी एक जाम में आता है सेलुलेज लगकर अच्छा मार्किंग मीडिया है जो कि जड़ दिसूख जाता है ठीक है कि सही है copper sulphate बहुत बढ़या स्मार्ट भी इन्होंने भी answer कापी अच्छा अच्छा दिया है सन जय हैं पंकर जय हैं बहुत बढ़या हैं अगला question देखिए question nume 64 प्रेक्टिस करने के लिए यहां पे आप सारे आंसर सही बता दोगे तो उससे ना तो मेरा कुछ फैदा हो जाएगा ना तो आपको मिलने वाला है आपको फैदा तब मिलेगा जब आप अपने आपको सही जच कर पाओगे कि आप कितना सही कर पा रहे हो चली अगला कोश्चन है उनिवर्सल सर्फिस गेट का कौन साइसा स्क्राइबर को पकड़ता है कोश्चन नमबर 24 एंसर आना सुरू हो गया है यार काफी पहले थे ठीक है 24D 24C 24A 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 प्रकास कुमार सुबास अच्छो तो नहीं क्या है ठीक है 24C आरा ज्यादा था इनिवर्सल सर्फिस गेट का कौन साइसा स्क्राइबर को पकड़ता है बिल्कुल सही है स्क्राइबर को पकड़ने वाला हिस्सा होता है इस नग अपसन यह आपका सही हो जाएगा सही है अगले कुश्चन पर चलेंग विकास कुमार सिंग बहुत सही खुश्च हो गया आप नाम आगया आपका ना ठीक है जवाब दीजिए जो सामने आएगा कमेंट उसका नाम मैं खुद लूँगा ठीक है यार इसमें वह बारिस कम होता मैंना साइट सो फितंगी उगर आ जा रही है वह अपना लाइन किस द देना ना जाले बहुत बढ़े हाँ चौवीस पचीस नंबर पचीस का सी अगया यह उतिये पढ़ाई का देखें ऐसा ही बात है सनी सर बोल रहे हैं यहां से कि टिड्डे भी पढ़ने आ गए लाइफ क्लास वैसे नहीं आते से सब देखें लाइफ क्लास नहीं सब भी आ ग सीव चरन बहुत सही डार्क एविल अर्मान बॉडी क्या लिखा वाया बॉडी बनाओंगा तो जिम जाए फिर यहां लाइफ क्लास में बडी नहीं बनेगी बिल्कुल सही अंसर है आप लोग कोस्टन के साथ ना मैं पहले भी बताया हूं कि आप लोग कोस्टन नंबर पहल इसी जो पीडिया पर इसके सारा कुश्टन उठा लिया था इसके वाला कुश्टन आपके ग्जाम में आया भी था अगले क्वेशन पर चलेंगे अगला है पहले कटा और पतले वर्कपीस को काटते तो मैं दाते बहुत आसानी से क्यों टूड जाते हैं यह इक्षा की बात कर रहा है कि जो हम एक्षा करते हैं तो पहले कट पर मतलब आसानी से उसके दाते की टूडते तो पहला हम कट लगाते हैं उस टाइम पर थीक है कि यह वाला जो कुस्ट जैना है यह वाला बीडियों में आया हुआ था दियाइडियों में जो आपका एक्षाम वहता है सारे कुस्टन आप इसी पीडियाप्स उतार लिए थे जो आपके टूटर मिला कर फश्ट्यर से केंडियर के एक हजार कुस्टन होंगे ना उ उसको छोड़ करके बागी सारे कुस्टन इसी पीडियाप्स आया था काफी बच्चो का अच्छा जाम हुआ था ठीक है हलांकि मैंने भी दिया था पहला वला क्लियर था तो मैंने छोड़ दिया था क्योंकि मुझे जोआई नहीं करना था तो अगर उसको देता तो भी बच कोशन नमर 27 पर हूं कोई आकर भी है क्या इसमें आगे कोशन देख रहे रहा है ठीक है 27 का 27 का जवाप दीजिए डी डी बहुत बढ़िया हाथ का बल के विल कुछ दातों पर काम करता है option D बिल्कुल सही है कि अधी पहला कट हो तब भी पहला दाता पड़ेगा और पथ्ला वर्क यस होगा तो भी दाते कं संपर्क में आएंगे तो जब हम हात का बल लगाते हैं तो एक ही पूरा मतलब जो ब्लेड होता उसमें कही सारे डाते कटे हुए पर जब एक ही दो दातों पर आपके पूरे हाथ का फोर्स पढ़ जाएगा तो दाता जली तूटी जाएगा ना तो वही चीज़ पूछ रहा है आप यहां पर सही रहेगा बहुत बढ़िया हूँ आपकास जी करें सर जहां में प्रेटकल देने गया था वो भी चौक गया बोला तुम तो कभी स्कूल में नहीं देखा फिर भी सारे अवजार की नाम याद है तो मैंने आपका नाम दिया सर जी बहुत बढ़िया बात है अब बनाए वीडियो बनाए भी थी आप लोग को प्रेटकल से पहले और मैंने आपको बता भी दिया था कि वह प्रेटकल में जो कॉमन मतलब वो टूल सी यूज होने ही है अपको पहले बताया था ठीक है और आपने सामने देखा होगा तो वक्टॉप में भी वह टूल चौकोर बनाने के लगों यूज द्वाहे हैंच के लिए tips जब करनर से में हटाना हो था था तो वहां पर डाामन पर कट पॉइंट ऊसर नाख करते हैं CHRIS MARTIN पाधिशन से सटाब को जानते हैं scared सबस् ampla में हाफ रौन के लिए और हाफ राउनड चीजल या होता है सब के बारे में हमने देख लिए आगे कुश्चन पर चलेंगे बहुत बढ़िया थोड़ा सा आप लोग वीडियो को सेयर भी कर दिजिए वीडियो अभी अगर आप लोग चाहो बहुत बढ़ी चीज नहीं यह 10-15 लोग को आप नहीं जोड़ सकते हैं तो थोड़ा सा समय निकाल करके एक लिर सेयर भी कर देजी वीडियो एक है मज़ा आएगा तो मुझे मज़ा आएगा आप लोग नहीं मैं देखूँगा मुझे मज़ा आएगा को लोग इस बादा वगे थिक करने बोला है संक्षा घट किन 59 पर आ गई चलिए ठीक है आगे क् कि 29 का सी 29 का सी बहुत बढ़ीयां करन लकी अमन सोम्ना के बहुत बिटु सप्पर की अचं़रा है चिक इस वाली से को सबढ hooked का वजन लिखा होता है चिक पर ही क्या लिखा जाता है थवड़े का वजन कहा प्यांकित होता है चिक पर अंकित होता है उपर वाला जो इससा है इसको हम लोग क्या बोलते हैं यहां पिन पंच लिखा हुआ पिन पंच नहीं पिन बोलते हैं ठीक है यह वाला जो इससा है अगला question देखिएगा आप लोग काटने वाले छेनी पर गामा जारा की स्कोर को दर्थाया जाता है देखिए यहां पर देखिए गामा दे रखा इसका इंगल पूछ रहा है तो यह वाला जो इंगल होता है ना इसको हम लोग बोलते हैं क्या यहां से यहां तक इंगल है यह हमारा होता है cutting इंगल ठीक है और यह जो लास्ट में है यहां से यहां तक इंगल होता है इसको बोला जाता है रेक इंगल और पूछा भी question में यह है question number 30 30 का काफी लोगों ने जवाब दिया है यह तीस वाला यह बहुत बढ़िया रेक इंगल ठीक है अगले question से चलेंगे जजली से जवाब देजेगा आप लोग आगे बढ़ते हैं फिर फटा पड़ दातु के उस गूड का नाम बता है जिसमें वह बिना टूटे तार में खीचा जा सकता है option number sorry question number 31 बहुत बढ़िया चारतों को क्रास कर गए आप लोग साबास मज़ा आ गया मुझे ठीक है बहुत बढ़िया खेक है दातु की उस गूड का नाम बता है जिसमें वह बिना टूटे तार की रूप में किचा जा सकता है question number 31 question number 31 सीच से आ गया यह आप लोग ठीक है question number 31 31 का A सबसे पहले जवाब दिया प्रतांत ने फिराजियस ने रूपा सौम्या अंसुल सौम्या अंसुल को B जा रहा है कुछ लोगों का A जा रहा है देखना पड़ेगा दातू के उस गूड का नाम बताए बिना टूटे तार के रूप में तार के रूप में वह कब खिचा जा सकता है तार के रूप में बहुत बढ़िया यह वालों की संक्या बढ़ती जा लिए जो की बहुत अच्छी बात है आदर्स जी कह रहे हैं सर मैं बुलाया बहुत अच्छी बाद है चलिए आफ्टन नमबर ए डक्टिल्टी ठीक है डक्टिल्टी ही वह गुड़ है जिसकी वज़े से किसी भी धातू को तार के रूप में खीचा जा सकता है उसका तार बनाया जा सकता है आपका अल्मुनियम हो करने लग रहा है यह पीडियो पॉले लग रहा है मुझे को सिंबल के एक डियोजन की स्पिंडल मुविंट क्या होगी जब इस पिंडल त्रेड 0.5 mm पिच का है ठीक है एक डियोजन कमान पूछ रहा है आप्सन नमबर ए 32 का ए जो भी जवाब दीजिए आप लोग question number लिख करके उसके बाद answer को type कीजिए question number पहले लिखिए उसके बाद अपना option टिक कीजिए तब मुझे भी समझ में आएगा कि आप कौन सा जवाब दे रहे है ठीक है 32 का है हाँ ऐसे लिख करके कुछ लोग देखे type के यहां पर मैं लोगों ने पहले लिखा है 32 फीड लिखा है यह बहुत अच्छी बात है प्रदीप सनोज बहुत सही 32 का है यह सही होगा आपका एक डिविजन का माम जो होता है क्या होता है एक डिविजन की मुमेंट वह दस्वनो जिरो एक कैसे होती है मैं थोड़ा साब को या मैं बता देता है इस पिंडल स्रेड जीरो पॉइंट थेड का जो पीछ है वह कितना दसरों 5 मियम मतलब एक ट्रेड से दूसरे थेड की भीच की दिवरी दसरों 5 मियम है यह बता रहा है एक न पूछना किसके थिंबल का तो में मालूम है कि mith middle nine percentage के Taliniied थिम्बल पर 50 वाग होते हैं कितने वाग रुजा समय फिछाना तो वह एक पीच के बलाबर दूरह चलता है और पीच कितना होुला तो 50 बात का मान अगर 0 दस्मलों 5 आए तो एक बात का क्या होगा देखिए तंगी फिर से आगी न ठीक है क्या होगा 0.5 फिप्टी दस्मलों खतम करने के लिए 10 का उपन नीचे गुड़ा कर दीजिए आपके पास आ जागा 5 बटे 500 5 से कर जाएगा 100 हो जाएगा एक बटे 100 दो जीरो है तो दो अंग पर दस्मलों जीरो दस्मलों जीरो एक आ जाएगा एम एम में तो यहां से आता है आपका ठीक है ठीक है आगे कुश्चन पर चलते हैं अगला है इस कैलिपर की रीडिंग क्या है बहुत ही आसान कुश्चन है यह चीजे मैंने पहले आप करार रखी इसलिए मैं यहां पर जल्दी जल्दी कर रहा हूं मुझे उम्मीद है कि आप लोग को अच्छे से सारे कुश्चन आ भी रहे होंगे ठीक है जिन्होंने पेट क्लास जोइन किया होगा उन्हें भी आ रहा होगा जिन्होंने नॉर्मल पढ़ाई कियोगी यूट् से साल कर पाएंगे कुश्चन नंबर 33 जल्दी जवाब जिए 33 का डी है हाँ एक लोग कौन है कि 420 प्लस होगे बहुत सही बात है 420 प्लस होगे ना 435 होगे हैं बहुत अच्छी बात है तो सभी है जब कि नीचे वाला जीरो कहा है जीरो यहां पर है हम देख रहे हैं कुस्टन में जीरो यहां पर है हैं ठीक है थोड़ा में बड़ा कर देता हूं तो सvयद्यादा क्लियर देख है फिर हम लिए चूद्ध कर लेंगिर न सइसके पहले चालीटिछ कर दो होगा यह और तीस रहोगा यहां पर सr describing पाँ कोण में यहां यहां पर आगे तो चषपीस तो ले नहीं सकते है थोड़ा तो होता है बस सॉल कर लिए एंसर आजाएगा 35 प्लस बीस दुना चालीस जीरो दसमलो चार जीरो दुनों को जोड़ देजिए 35 दसमलो एँसर टी यहां समझ में आहा है तो अपत्तों अ पर कम्प्रीट करें करा दूँगा 50 पर्तिटेंट एक वीडियो में ठीक है थोड़ा सा टाइम लगेगा पर करेंगे हम लोग आज राज कुमार पासवान बनिया समझ में आ रहा ना नेस कुश्चन पर चलते हैं ठीक है इसका जवाब देजी आप लोग इस ववर्नियर बेल प्रोटेक्टर के लिडिंग निकाल ली है question number 34 question number लिख करके फिर आंसर ठीक किज़ेगा 34 का B, 34 का B, ठीक है, एक दो लोग 35 का जो आप दे रहे हैं पता नहीं कहां सो लोग देख रहे हैं, मुझे नहीं समझ में आ रहा है सुमेर, तलमान, नहीं सारी, समीम नाम है प्रसांत, राजुगुप्ता, प्रसांत कह रहे हैं 34 का D, राजुगुप्ता कह रहे हैं 34 का B, मुझे देखना पड़ेगा लग रहा है, इसमें लोग कंफ्यूज हैं, 34 का D या 34 का B, चलिए सॉल्व करके देख लेते हैं, बहुत ही आसान होता है इस टाइप के बारा हुआ बाग, एक बटे 12 डिग्री या फिर 5 मिनट तक की ले सकते हैं माप, सुरी यह तो डिग्री हो गया, 5 मिनट, ठीक है यही इसका लिस्ट काउंट होता है, वर ने बेर प्रेक्टर की, अम माप निकाली जाए, यहां पर तो हम देख रहे हैं, भाई यह कितना है, म इस लिए इक तालिस इतालिस और और इस बीच में बना यही तर प्रेक्ट पना है, इसलिए हैं यही त्ग्री मिनट अला पर देखें, यहां पर 0 है, यहां है, यहां पर मिनट यहां पर दिखाए गया लास्ट अले पे तो पांच मिनट देस पंदव बीस पचीष जिए तीज बनाया गया है तीज फिर पहँतीस चालीज पैह तालीज पचास जाए गाया क्या भी बस जो दिया हुआ इसी पर देना इसमें तो कोई ट्रिक भी नहीं लगाना है ठीक है अगले question पर चलेंगे option भी यहां पर सही राएगा ठीक है उमीद है आपको समझ में आया होगा थोड़ा यहां मैं जल्दी कर रहा हूँ इनको question में दिक्कत हो नो question number note कीजिए और आप लोग डारेक्ट जाके क्या करेंगे डारेक्ट आप जो playlist है वहाँ पर 5 important question वाले जो series उसको देख लीजिए वहाँ बिल्कुल मैंने detail में बताया है अगला question है filler gauge का उपयोग क्या है चोड़ाई की जाज करना उचाई की जाज करना लंबाई की जाज करना मिलने वाले बागों की बीच की gap जाज करना फटा फट जवाब दीजिएगा आप लोग ठीक है question number 35 35 का डी 35 का डी भी नहीं त्यात हो कर रहें मेरे पास PDF है जी जब मालोग दिन कह रहे हैं जो सबसे पहले नाम लेता है सबसे पहले बताता है उसका नाम लेजिए हाँ ठीक है मैं को सिस करूंगा 35 का डी लकी सुकला राजन विकास विकास कौन सा देरो भाई विकास डी यह ठीक है पैसिस का एक डो लोग यह भी बता रहें तो प्योंग होता है दो बिलने वाले जो भाग के बीच की गयाप के जाच करना फिलर का मतलब फिल अलगा जाइगा अबर जाएगा जहां दो घृप होगा तो घापओ की बीच में उसे भर करके वहाँ पर जास करते हैं कि इन दोनों की बीच में कितना घ्याप है तो वही काम होता फिलर-गेज का इससे याद का फिलर-गेज मतलब फिल हो जाना मतलब बर जाना असन डी सही होगा दी वाले बिल्कुल सही हैं अगले कोश्चन पर खेलेंगे कोश्चन नमबर 36 यहां पर भी देखिए हमें क्या निकालना है रीडिंग निकालनी है डायल के लिपर का कोश्चन नमबर 36 36 का डी प्रवत साहो बहुत सही कि सीजियल पूछ रहे हैं ओ यार एक कीड़ी आ गए फिर ते ना फिर टच कर देंगे डिश्टल बोट के भी 36 का डी कि सही है अब काउट करके देखेंगे तब पता चलेगा ना पीडियाफ आप लोगों को हमारी एफसाइट पर मिल जाएगा भारत इसकी लिए फसाइट गवर्मेंट की वहां भी मिल जाएगी हमारी एफसाइट है लिए डट वार जी ग्लोबल आइट अई डाट वार जी वहां भी मिल जाएगी ठीक है चले इसको देख लेते कैसे सॉल्प किया जाएगा पहले किया देखेंगे में इसके यहां पर जीड़ है फिर एक होड़ कर दो है और यहां पर सबसे पहले में पता हुंद ना कि इसका जीरो सत्लों 0 , पांच स्का लिष्ट काउंट है ओर यहां पर लिखा है के आपर नर्लट यहां पर नर्ल लिखा है यहां पर यहां पर यहां कि द inner city लिट तो एक बाख कितना हो जाके जील है यह्यां चंपलना ator 5 को दर सुटा हो फंद्रा हो गाए बीष हो गया जहांपे दो लिखा है मिस्में हो गया क्योंकि सेंटीमितर में 1 cm मित्र सेंटीमितर 10 मिल थो समयं 2 संटीमितर 9 05 10 15 अब तो में आप 25 उल्हगी देखेंगे यह कि सूए है किसके सामने देख यह पर 20 या बड़ा वदा पचीस है 25 से एक पहले रुग गया है, तो 20, 25 से एक पहले क्या होगा, यहाँ 20, यहाँ 25 और यहाँ पर 30, 25 से एक पहले, 24, तो सुई जो है, 24 के सीथ में है, लिस्ट काउंट, लिस्ट काउंट, जी दो दसमलो, 0, 5 हो जाएगा, बस गुड़ा कर लिजिया, यहाँ पर, 5 चौंग को 20, 5 दो, 12, ठीक है, दो अंग पर 10 मलो है, तो अंग पर 10 मलो लग जाएगा, एक दो 0, दो जोट देजिए, 25 से 26 दसमलो, 2 0, यह 26 दसमलो, 2 कहिए, दोनों एक ही बात है, इसलिए यहाँ पर 30 हो जाएगा, तो तो ठीक है, तो ठीक है, अगला कोश्चन देखेंगे, हम लोग, आकास, आप दुबरा से कमेंट कीजिए, कि आप पूछना चाहरा है, मैंने आपका कमेंट नहीं देखा था, चुकि जल्दिली कोश्चन भी निप्टाना है, और कमेंट भी देखना है, प्रभा मुस्किल काम हो रहा ना, एक गैंग डिलिंग मसीन में क्या आप्रेशन किया बिल्कुल सही, सही जा रहा है, जाकि पीडियाप, राज कुमार कह रहे है, पीडियाप देजिए, पीडियाप आप वेबसाइट चाहरा के डाउनलोड कर लेजिए ना, globalit.org, ठीक है, ठीक है, 37 का डी आ रहा है काफी लोगों का, जाकि गैंग डिलिंग मसीन में आप्रेश अगर आप 4-5 लोगों के साथ गुम रहे हैं, तो लोग बोलते हैं, यह गैंग बना करके गुमगा है, वैसे मसीनों में होता है, एक मसीन लगी है, एक बेंच पे तो नार्मल बद्रिलिंग मसीन, पर अगर एक बेंच पे 4-5 मसीने लगा दी जाए, तो उसे गैंग दाएाईगा, होल करेंगे, घिल करने के बाद उसका हम लोग रिमिंग करेंगे रिमर के दोरा कह dengan mother process होगा? रिमिंग फ़िर हम लोग 교 बार बार मसीन में तूल को निकालना और लगाना ना पड़े उसके लिए हम लोग क्या करते हैं तो फिस तरह से हमारा काम होगा क्रमिक संचालन में पहले फिर संचालन ओगया अगले कोश्चन पर चलेंगे अमन गुपता करें आजम गड़ यूपी से गुरुजी चब्रों में साथ बहुत बढ़े नमस्कार भाई आपको आकास दके फीर आप कहारे किया सर्जी जवाब भी दे दो मेरा प्लीज अब मैं आपका फिर यह वाला कॉस्चन तो पढ़ लिया आपका ये वाला कमेंट तो पर लिया मैंने तो आपने पूछा क्या भी नहीं पता चल पाएगा नहीं और अग्षा आप अपना कमेंट किये र डायल दिस्क दो चीजे हैं अब आप लोग के पास तरह या नहीं आवाज क्लियर है या नहीं यस करके जरूर बोल दिजिएगा अवाज जा रही है अगर आवाज जा रही है तो यस लिख दिजिएगा आप लोग एक बार ठीक है चले यहां पर उसन भी सही होगा डायल जो लोग बी वाला उसन दे रहे था ना बिलकुल सही है अगला कॉस्ट्चन है फाइल के एक्स के रूप में चिनित बाग का नाम बता है नहीं या फाइल दिखा रहा है और नाम पूछ रहा है हलांकि मैंने पीछे भी बताया था जाला रही है खेरव हम ठीक है यह क्या है आपका ऐंडल है यहां पीछा किया यह पुछा मैं पूछा था तो इसने लोग बिल्कुल सही है 49 नंबर आप संसी वाले बिल्कुल सही है कश्छ घरूल हु Walker इस वाले प्व Ой यह गोई सह संसा है है जो हम लोगants की तरह आ है लिल बोलते हैं है जो इसको जाता है जो कि बॉला जाता है उब सब्सक्राइब से ना पर बिल्कुल हम लोगों की तरह आप पहले यहांसर बोडंडी थी फिर्यां से जब एक गत लिया यहां पर भूप कि सुल्डर या पर यहां पर जोरदन उब बम्ह को आपकी घरदन वो पतली हो जाती है वहासी फाइल प्वाइल में भी य?" ए देखे ले या चोड़ी थी और यहां पर यहां पर प्ट लेकर पतला हुआ तो इसे हमारा सोन दर होता है तो जी हमारा इसे का है यह सोल्डर कहलाता है ठीक है अगला कोश्चन देखें जवाब को फिनिस साइज के करीब लाने के लिए किस फाइल का उप्योग किया जाता है देखें यह कोश्चन लोग बिल्कुल सही जवाब देंगे जिन्होंने पहले या तो पढ़ा होगा पांतों कोश्चन वाली फिर जिन्होंने प्रैक्टिकल वाली वीडियो देखी होगी उसमें भी मैंने बताया था कि फाइल को फिनिस करने के लिए कौन सी फाइल यूज करते हैं जिन्होंने मेरी प्रैक्टिकल वाली वीडियो देखी होगी जोकि अभी 2-3 दिन पहले ही पड़ी हुई थी वो लेट पास होजाएंगे क्या, एक साथ वहाले में चांस रहेगा पास होने का, 40 कए सिकन्द कट फाइल, बिल्कुल सही जा रहा है, सेकन्द कट फाइल होती है, जिसका योज फिनिसिंग के लिए किया जाता है, जो आपको फिनिस करने के लिए, अगला को श्रह न किस फलाइल में समांतर किनारे पुरे लंबाई में होते हैं मैं जुआ दिएगा थिकल अगर्चसे नमबर 71 कि कृसिन कर दो मर्चास करें από तो हुआ किस फाइल में समांतर मांतर किनारे पुरे लंबाई और यह बता रहे हैं बहुत बढ़ियां आपसिन हो चलेंगे कुछ काफी देरी हो रही है न कोश्चन जल जल दिक सम करना है डिटेल में देखना होगा आप पांत इंपॉर्टन कुस्चन वाले सीरीज देख लेजिएगा बेन चौइस बनाने की मैट्रीयल क्या है को से नमबर अब सुपर फास्ट अब जा करके सुपर फास्ट होगा भी तर दिर दिर चल दा कौन सी मार्किन मीडिया मसीन से तयार सताओ पर असपस रखाय प्रदान करती है यहां पे चार आपसन होंगे नाम में आप लोग का बाद मिलूंगा ठीक है बहुत सही बहुत बढ़िया सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बढ़िया एक तालिस का जो सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बढ़िया सब्सक्राइब करने के लिए कोई बार राउन जाओब उसके उन्कालने के लिए क्लिपर यूज़ोगा जल्दी कमेंड केजिए आगे बढ़ते हैं बहुत तेज हो गए आप लोग भी बहुत जली जली दवाब देने लगे थीक है बहुत सही तो ठीक है अगला कोश्चन है एक के रूपे किनित भाग का नाम बता है यहां पी इसका नाम पूछ रखा है ठीक है जल्दी जल्दी बताईए जल्दी जल्दी निट्टाएंगे ठीक है बहुत बढ़ी है जलते हैं आगे अगे अगला कोश्चन क्या है आपके दिख रहा होगा आपको इस कोडिम आपके अंतर का नाम बताईए कौन सा मापके अंतर है हम देख रहे हैं आप यह जल्दी जल्दी फिर आगे बढ़ते हैं कोश्चन का सही जवाब दिया ना उनिवेर्सल स्वरी उनिवेर्सल बेवे लिगेज ना सी वाला उनिवेर्सल बेवे लिगेज अगले कोश्चन पर कह रहा है कि 10 डिग्री से उपर के संकिर खाचे और बढ़ने के लिए किसका उप्यों किया जाता किसे 10 डिग्री से उपर की बात कर रहा है इसको आप लिग्री से उपर के लिए नाई फेज फाइल आपनडी से अगले कोश्चन पर चलेंगे खीष國agine कानची जब दातू चिपस के दातों की बीच में कुज जाते है निकलते यह फाइल के दातों के बहुत तो कि उसको बोला जाता है पिनिंग अप फाइल जिन्नों ने आफ्सन बी वाला एंस वर दिया ना बहुत बढ़ीगकर दिया है बहुत सई काफी लोग यह तो सभी लोग भी दे रहे हैं बहुत बढ़िया हैं यहां पर किसी का भी आंसर गलत देखने को नहीं मिला है सब लोग दिदन सई है अगले कोशन पर चलेंगे ठीक है, आयल गुरुप्स को काटने के लिए मैंने पहले ही बता दिया था कोई कुछण आया था अभी पीछे, कि अगर आयल गुरुप्स काटना हो या गुमादार गुरुप्स काटना हो उसके लिए अम लोग कौन साइज करते हैं कुछण नमबर पचास बहुत बढ़ियां अगला कोश्चन इस फाइल का नाम क्या है, यह एक आपकी स्पेसल फाइल है, कौन से वाली फाइल है, जवाब देजिए फटा-फट, कोश्चन नमबर एक्क्या वन, सही जवाब है, अमेज सिंग, सुमेद, सचेन, अमेज, पिंटू, इन सभी लोगों के जवाब प्रदेप, रिंकल, टिंकल, ठीक है, ओप्टन भी, रिफलर फाइल, अगला कोश्चन आपको इस वाइस का नाम क्या है, फिगर देखते ही पैचान जाना है, आपको वाइस का नाम क्या है, देख रहा है ना, कौन से वाइस है, देखिए एक पत्ली छोटी वाइस दिख रह आपका भी नाम आ गया है ठीक है आप लोग अपना नाम बदल लेजे ना नाम आपका सही रहता तो पढ़ने में भी मज़ा आता ऐसे इंगलीज कमजोर है उपर से नाम भी इतना टेड़ा में क्या पढ़ू बता हूं ठीक है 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 किस ग्रैंडिंग मचीन का उपयोग किया जाता है अगर हमें हाइवी ड्यूटी काम करना है मतलब भारी काम करना है तो कौन से ग्रैंडिंग मचीन यूश की जाए कोश्चन नमबर तीरपन का जवाब हटा पढ़ दीजिएगा अनिस प्रदीप साहराब अनिकेत लाद बिबेक बहुत सही बाहँ से इसमार्ट बलगे वह दो यूजवाब है बहुत बढ़िया जवाब दिखेव और इस रईस आलम देख ए नोग जोहरा है और मिया जवाई उनका जवाब भी अच्छा आ रहा है तो यहां पर जिन्आंने तिरपन का सी डिया असना पैडेस करने के शन्हें को अलग करने के शिंव कर लेकंद में पूसज में। इस तरह चप बहुए पढ़ें वह साइंतयों कुछ Так visit चैन के दोरा किया जाता है का इन एंचा जाता है को स्थे सभस्केशन के जबाब करने को जबाब चांड 노 को महतietet जिससे सही है 54 का ए अहीर यूद्या जेकी भी क्या है भई आजी यूटूब बहुत सही जा रहे है आप संद कौन सा सही होगा यह सही हो जाएगा वेप चिलेंग इतने लोगों ने यह वाला एंसर दिया था बिल्कुल परफेक्ट है और बहुत बढ़िया सुभाजी स्वारी कोई बात नहीं जाब देते हैं आप लोग एक ऐख दू गलत होगा तो चलेगा बस आपको यहां पे अपना सदार देना है जो गलत फहमी हो रही है आपको एक अक दूश ब्लत हो रहे है उन पे फोकस करना और mighty ना Mina ग्लती कि भीच भीच में आप लोग लाइक कर देते रहे हैं एक बार कर दिये हैं से दुबारा मत किजिएगा नहीं वह अनलाइक हो जाएगा ठीक है ठीक है अगला क्वेच्छन है क्वेच्छ से नमर क्वेच का काम करने वाले पर यारी की दातों को तेश करने के लिए अब क्वेच के लिए लगोंच की जाती है लगड आर देखेंके मिल शाफ इसमें सा लगा हुआ है और हमारी आरी भी सा होती है कि अपर दॉनों साव वाले इसके दातों को चुक करने के लिए मिलसा फाइल यूज़ कि जाएगी मिलसा फाइल वाले बच्छे बिल्कुल सही है अगले कोशन पे चलेंगे अथावडे के वजन को कहां धरसा जाता मैंने आपको पहले बता दिया था कि अथावडे के वजन को उसके चिक पे धरसाते हैं ऑसन सी वाले बिल्कुल सही है इम्रान आलम ठीक है अब ठीक है कोई दिक्कत नहीं है यह भी टेको कह रहा है कि सर वर्नियर केलपर का लिस्ट काउंट कितना होता है वाई बा में पूछा सा जैकि वर्नियर केलपर के लिस्ट काउंट की बात की जाए ना सो वर्नियर केलपर का लिस्ट काउंट 0.02 mm होता है मिट्रिक में किसमें मिट्रिक में जबकि वही ब्रिटिस में बात कि जाए तो जीरो जसम लो ठीक है जीरो जीरो वण इंच हो जाएगा इसमें ब्रिटिस में ठीक है इसको नूट कर लेजिएगा ठीक है इंरान आंस आइंसर एक सब्द्रख गई से लिए सब्रांगे जि़ल्दी जल्दी आबंगे पढ़ते हैं x श्यनी का निकासी कोड यह क्लियरेंस खौड जो है क्लेंस ससी जितना हमें चाहिए उससे कंचाह citel मेंществ लेकिया में क्लेंसंगल होसा है यह हमारे पास चीजल है यह हमारा clearance angle होता है यहां से यहांता है अगर यह कम हो जाएगा ज्यादा रहेगा तो क्या होगा clearance angle बढ़ाएंगे तो यह metal के अंदर घुच जाएगा गड़ा कर देगा और ज्यादा जुका देंगा तो यह इस पर कातेगा नहीं slip कर जाएगा यह संतावने संतावने जो लोग यह वाले है न कौन कौन है रजनीज एक ग्लोबल आइट यह भी किसी नहीं नाम रख रखा है बहुत अच्छी बात है संजय सर्मा सुभास बिल्कुल सही ए सुभास कौन संतावन ए ए नहीं होगा भाई कटिंग घूस नहीं सकती छेनी फि जिन्होंने आंस्वरे दिया था बहुत बढ़िया वेरी गुड चलते हैं तन्यता बलों के फ्रभाव का बिरोद करने वाली जातू के प्रपरटी का नाम पतलों के जातू हो जिस पर हम लोग टेंसन बल तनाव वाला बल लगाएंगे तो वह उसको बिरोद करेंगा और जरूर लिखें तब तो मुझे समझ में आएगा ठीक है अन्ठावन का आपका क्या हो जागा बिल्कुल सही भी ऑप्सन भी सही है अगले क्वेश्चन पर चलेंगे अगला कह रहा है अख्य रूप में चिन्नित बात को बताएं यहां पर माइक्रोमीटर है आपके सामने ठीक है बहुत बढ़िया आम लोग के यारे गंटा से ज्यादा हो चुका है ना साथ बज़े संदूर लगातार चल रहे हैं और आप लोग साथ में बने विए हैं यह भी बहुत अच्छी बात है आप लोग के भी इस टेमना वैसी बरकरार रहे हैं जैसे मेरी जैसे संख्या है जरे-जरे बढ़ती जा रही है तो बहुत बढ़िया ऐसे लगे रहे हैं जोस के साथ जुनून के साथ ज्यादा दिन और मिनत नहीं करना हमें तो थोड़ा भी मतलब लूज होने की जरुवत नहीं है एक आप बोतल पानी पी लीजे बगल में बस पानी पीजेगा ठीक है मगले पानी का बोतल लगे पीते रही है और लगे रही है हम लोग सास में रहेंगे आज इसको निप्टा करी जाएंगे ठीक है उनसट वाले का अंसर काफी जाद हो रहा है आप फटा पट बहुत ही तेजी से गजब चाप दियो आप लोग बहुत बढ़िया अरे तो दमे वाला सही आया सबस्का नाम बता दिया लिखूंगा नहीं नहीं तो दिरी होगी इसलिए लोग जल्दी से आगे बढ़ेंगे ठीक है अगला question है metric outside micrometer की एक रेसी का मतलब पूछ रहा है list count क्या है list count क्या होगा माइक्रो मिटर का है मिट्रिक में पूछा है 0.01 mm पीछे क्वेसं लिपे साल करते समय मैं पता है था अगर बिट्रिक में पूछता तो चलिए खुस रहना चाहिए खुस रहेंगे तभी पढ़ने मन लगेगा मसत रही है ठीक है टेंशन लेना बिल्कुल टेंशन लेने की जड़रत नहीं ठीक है अराम से करिए सारे चीज़े होंगी पढ़ाई भी होगी मज़ा भी आएगा ठीक है एक से रूप में चिनित भाग क इसलिए इसी चीज़े उसने बाहर पूछ दिया है कौन से इंगल है फटा फट जवाब देजिए का कोस्चन नमबर 61 और यह आप लोगों का बढ़ता हुआ प्यार चार सो पैटालिस लोग लाई विद्धन मज़ा आ गया तरी में यार बहुत अच्छा लगा मतला आप लो पहले सब्सक्राइबर हुँ नाम ले लगा ठीक है वहिए हमन्त आपका नाम हो गया ठीक है हमन्त गोजल ठीक क्लियर आगे चलेंगे को कुस्चन नमबर 62 जवाब दीजिएगा आप लोग फटा फट से कुस्चन नमबर 62 करण को कह पर दिया जाता है जो माइ ऐसा टेपर होता है जल्दे जल्दे जवाब दीजिए आप लोग उस्ट क्षे का डीबासट का बासटकर डी कुछ लोग एक दो लोगों का 62 का भी आंसर आया लेकिन डी आ रहा है जो कि बिल्कुल सही नहीं है पुश्चन नमर 62 पर आजा ये फटा पट्चा आप लोग बिल्कुल सही आंसर है ठीक है आगे चलते हैं थोड़ा तेजी से करेंगे आप जल्दी जल्दी जवाब रिजए थोड़ा तेजी से करते हैं थोड़ा देखते हुए मसीन स्पिंडल से ड्रील और साकेट निकालने के लिए किसका उपयों किया जाता है कुश्चन नमर 63 पटा संदीप पटेल संकर वर्मा सही है बिल्कुल सही मसीन इसमें दर लगे निकालने किसका उपयोग किया जाता है उस टैप को पकड़ के गुमाने के लिए टैप रिंज के उपयोग किया जाता है तो प्रतिबंदित अस्ताम जो कोई कोई कंजस्टेट जगह हो कहीं कि आराई में जैसे आपको कोई जौब है इस टाइप से बना हुआ है हमें यहां पीस में स्टेट काटना है तो इस ग्याराए में स्टेट काटने के लिए काउन सादिन स्यूज कर दें वहीं पूछ रहा है कोईस्टन नमबर फटापर से जवाब देजेगा चौशाट कभी विलेजर राइडर विलेज राइडर ठीक है आप लोग तो पढ़ने में टाइम लग जा रहा है आप संबी वाले बिल्कुल सही है आनंद सुकला ठीक है आज हम गड़ की धरती से भी लोग जुड़े हुए है जगे जगे से बहुत अच्छी बात है कि आई-एस्टो मिट्रिक स्टेड में एम टेन इंट्ट वन पॉंट पॉंट फाइड के लिए टेप ड्रिल आकार की गड़ना कीजिए कोस्टन नमबर पैसा टेन नुमेरिकल अगया थोड़ा समया पर आप लोगों बता देता हूं ना तो मेरिकलर थोड़ा से सॉल्ट कर लिए जाए है फर्मूला क्या होता है टैप ड्रिल साइज निकालने के लिए या पर इसको माइनर डाया भी बोलते है क्या माइनर डाया बराबर होता है टैप साइज जिससे हम जोंग major dia भी बोलते है major dia minus 2 into d. d का मतलब क्या है? d का मतलब गहराई से है. thread की गहराई ठीक है तो अब यहां से हम क्या निकालेंगे tap size या major dia minus 2 into d बराबर metric की बात करता है आधा में निट्रिक में D is equal to 0.61 into P मतलब पिछ होता है यह फार्मला इस फार्मले पर रखेंगे जवाब आपके सामने होगा चलिए मैं आपर रख लेता हूं आपके साल्ब कर लेजेगा M के यहां पर जो TS है इसकी value क्या हो जागा 10 हो जाएगा मैनस 2 into 0.61 पिछ क्या है तो देखे यह जो पहला होता है चाहान के साथ लगा होता है या Tap size को बताता है त्रकली आपने यहां पर जो 1.5 होता है दूसरा ला या पिछ को बताता है किसको बताता है यहां पर पिछ क्या हो जाएगा हमारा 1.5 1.5 अब इसको solve कर लेंगे answer पहले गुड़ा कर लिजिए सबका फिर घटाइएगा तब answer रही आएगा अलंकि यहाँ पर काफी लोग उना answer दे दिया 65 का एमन गोयल जी कह रहे है ठीक है बिल्कुल सभी 65 का इमरान आलम 65 संदीप पतेल भी 65 65 है चलिए solve करके देखते हैं 65 और यार इसमें तो दिक्कत क्या हो गया है दिक्कत ही हो गया कि दो दो सीम ऑप्शन है ना option A और option B दोनों सीम हो गया है थ्वड़ा करबड़ हो गया यहाँ पर चलिए solve करके हम दोग देख लेते हैं क्या आता है ठीक है आप बिल्कुल सही करें दोनों सेम हो गया है इसको हमें देखना पड़ेगा answer क्या आएगा ना solve कर लेते हैं यहाँ पर देट दूना 3 हो जाएगा 10-3 इंटू 0.61 ठीक है मैं एक काम करता हूं क्या हो जाएगा हमारे पास यहाँ पर 3 3 इंटू 0.61 एक दसमलो एक साथ यह किसके करीब है लगबद 8 दसमलो दो के करीब है तो यहाँ पर दोनों options सेम हो गया है ना कोई ने कोई option एक जरू अलग होगा कोई ने कोई एक option आपका अलग होगा या बी वाला जोगा कुछ और होना चाहिए था यहाँ पर mistake हो गया है इसको मान लेजिए 8 दसमलो आठ मान लेजिए या कुछ भी मान लेजिए तो उससाब से option ए आपका पीड़ सही हो जाएगा आठ दसमलो दो या आठ दसमलो एक साते में आठ दस के जवाब देएगा आप लोग कि कुश्चन नंबर चाचट कि राजकुमार पास्वान ऑफिसियल सही है यह सुनील पूछ रहे हैं इसकी पीडियाप पीडियाप के लिए आप ग्लोबल आइट डाट वार जी वहां पर पीडियाप आपको मिल जाएगा ठीक है हमने बहुत बढ़िया अलग से पीडियाप तैयार किया हुआ है 66 का एंसर अनसरी हो गया है बी बी ए ये भी दे रहे हैं बी दे रहे हैं लोग ऐसी क्या बात है ऐसा तो कुछ खास कुश्चन में मुझे लग नहीं रहा है जो डिल बीट होती है जो जो जॉब के अंदर प्रवेस करती ह वह होता है चकर मतलब से कितने अंदर गया मतलब मियमम प्रती चकर की एक चकर में अंधर प्रवेस कर जा है उप सई हो जागा वाले जिनिशा था बिलकुल अच्छी बात है बिलकुल सही है अगले कुश्चन पर ध्यान देंगे नकिसमें पूच रहा है जो पीछे वाला इ ऐस давald को हुआ है इसको क्या कहांगे आदेप्टक्त बार कहते है फितनल की क्लिए है थंसे खतर 기자 करने के लिए का किया रहा है सान्योजन सेट में प्रोटेक्टटर हेड कंबिने सेट की भात कर रहा कमई तंसल सेट में जो प्रोटेक्टर हेड होता है तो नार्मल चाहदे का या प्रोटेक्टर का हमारा लिष्ट का लिजिए जो सुधता होती है तो यहां पर आपशन क्या हो जाएगा एक डिगरी बहुत चाहदे के दोरा हम मिनमम एक डिगरी का ही कोड़ ना आप सकते हैं ना तो वही हमारा अगले कुशन पर चलेंगे त्राइश्ट की बात कर रहा है ठीक है ट्राइश्ट की एक डिगरी कितनी होती है और पटापट से जवाब देजिएगा दीपक रोहित राकेस राहुल बिमल नेहा पंकज रजनीस नीथीज सिल्पी बहुत से एंसर जा रहा है आप लोगों का ठी जीरो जीरो दो एमयां तर्तिद्यात से में लंबाई यह बिल्कुल सही है अगले कुशन पर चलते हैं 69 के बाद 70 पर निसान दिखने के लिए किस पंच कोपियो किया जाता है यह वाला कुश्चन भी मैंने आपको जो फिटर प्रेटकल में वीडियो बनाए तक उसमें बता आसा चे वह वीडियो कितनी काम किया है आपका प्रेक्टिकल में भी काम आया आपको थेयोरी में भी का हमारा जिन्होंने वीडियो देखा होगा इसका जवाब तक दे चुके होंगे बहुत बनिया सतर गज बहुत सांदार जवाब आप लोगा रहा डाट पंच निसान दिखने के लिए इसका यूज करते है डाट पंच होता है इसका एंगल 60 डिग्री होता है ठीक है सेंटर पं सेंटी वन उसके लिपर के नाम बताएं जिसकी एक टांग एड़ेस्टेबल डिवाइजर पॉइड और दूसरा टांग मुड़ा हुआ होता है ठीक है कोस्चन नंबर सेंटी वन फटाफट से जवाब देजेगा आप लोग फटाफट तेजी के साथ साथ है सही है सेंटी वन में क्या जैनी केलिपर हमारा होता एक टांग इसकी सीधी होती है नुगिली पीन होती है और दूसरे साइड क्या होता है कैसे मुड़ा हुआ होता है जिसकी मदब से हम लोग किसी जॉप पर हम लोग क्या करते हैं उसका सेंटर भी निकाल सकते हैं राउंड है बहुत बढ़ी आगले कोस्टन पर चलेंगे अगरे इसको पूछ रहा है इसको क्या कहते हैं इसको लोग इसनक कहते हैं आप सन्बी जो लोग दिये हैं बिल्कुल सही है इसनक और इसनक ही क्या करता है इसक्राइबर को पकड़ के रखता है कोस्टन पहले आया था इसक्राइबर को कौन पकड़ता है इसनक पकड़ता है यहां पर आपको फिगर में क्लियर भी हो गया है इसनक है इसक्राइबर को पकड़ रखा है किसको पकड़ रखा है इसक्राइबर को पकड़ रखा है और यहां पिलर हो गया यहां पिलर को इस स्पिंडल है न इस पिलर को बोलते हैं अगले क।्षीं पर चलेंगे जवाब देजिय को आप कि सब्सक्राइब का आम राज़ी वर्टेक्टर हैटर हमारा सब्सक्राइब प्रोटेक्टर रेट तीन चीज़े होती है और एक इस्टी दूल के साथ इसने कि इसको प्रोटेक्टर रेट को लिया हुआ है ठीक है कुस्टन नमबर 73 है आपके सामने जल्दी से जवाब देजिएगा तो यह क्या है आपका एक से रुप में चिनित वाग इसी को पूछा ही है कि इसको हम लोग क्या कहते हैं तो यह हमारा प्रोटेक्टर रेट है मैंने आपको पहले एंसर बता दिया तो आपसर डी सही हो जाएगा ठीक है ठीक है आगे चलेंगे 73 का डी वाला जिन्होंने आप दबाने चेकर में F हो गया होगा ना इमदान आलम ने भी जवाब दिया है बिल्कुल सही है दीपक ने भी बिल्कुल सही लखी सुकला बिल्कुल सही ठीक है 74 जवाब दिजिए आप लोग को पूछ रहा है कि इस प्रकार के डेटम लाइन का पालाल किया जाता है फिगर यह इस के सारे एक लाइन क् ditीजी कραना है इसे टेक्ट करके अदीक के सारे के लाइन कीफीके अधिक हुचक हो जाएक किनारा मतलद सब्सक्राइब हो जाएगा option जो है आपका यह सही हो जाएगा 74 का यह जितने लोग जवाब दे रहे हैं ना भाई बिल्कुल बढ़िया है बिल्कुल तगड़ा जवाब है बहुत सी जबरदस्त है गजब मज़ा आ गया आगे चलते हैं इस समाल आंतर ब्लॉक का नाम कह रहा है यहां पर दे रखाए पैरलल all ब्लॉक इसका नाम पूछ रहा है क्या है तो इसको फिगर में दिख रहा होगा कि अगर हम इसको नीचे पीच्छे को स्लाइट करेंगे तो तो उचाहीं बढ़ेगी मतला किसके दोरा उचाही को कम ज्या option D बिल्कुल सही है, बहुत सही, option D सही है, adjustable parallel block, क्योंकि इसको adjust करके इसकी उचाई को कम जादा किया जा सकता है, इसलिए option D यहाँ पर सही होगा, अगले question पर चलेंगे, ठीक है, grade A, V block के निर्मार के लिए किस material को प्योग किया जाता है, grade A वाला जो V block होता है, उसके इकी बात कर रहा है, तो grade A के लिए जो हम लोग इस्तेमाल करते हैं, जिसका इसको हम लोग बनाते हैं, ठीक है, बहुत सही, 76 का जवाब जो आ रहा है, आप लोग नों बहुत बढ़ी आए, ठीक है, एक के लिए क्या होता है, high grade वाला जो इस्टील होता है हमारा, option C, जो high quality का इस्टील, ठीक है, grade A वाला जो होता है, हमारा B block न उसकी जो लंबाई होती है, जबकि grade B का जो हमारा B block होता ह होता है, grade B वाला, यह cast iron होता है, closed grain cast iron का बना होता है, और इसकी जो लंबाई होती है, तीन समय होती है, हम लग दोनों का हमने यह आपर देख लिए, ठीक है, जिन्होंने C आपकर ने आपकर सही किया था, बिल्कुल सही था, आगे चलते हैं, चलिए आपकर सामने एक हमारे पास, उस पर कीवे बना गया ऐसे, मने आपको बताया था, कहीं भी अगर कॉर्णर पर से मैटरियल को हटाना हो, यहाँ पर भी दोनों साट कॉर्णर बन रहा है, कॉर्णर से मैटरियल को हटाने के लिए कौन सी चीजल सी, diamond point, option B जो हमारे पर diamond point, यहाँ पर भी वही स सही हो जाएगा, जिन लोगोंने 77 का option B सही किया था, बहुत अच्छी बात है, बिल्कुल सही है, Lucky, सुकला, सोनी, भीमल, सची, सभी लोग answer फटा पर दे रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, अगले question पर चलेंगे, अगला एकिस file में दाते, एक जिसा में कटे होते हैं, तो क ने वाला सही है, single cut, एक ही दिसा में single cut file size से होती है, हमारे पास ना, एक ही दिसा में ऐसे दाते कटे होते हैं, जबकि करोड वाले में क्या होता है, इस तरह से, दिसा चेंज हो जाता है, second cut वाले में क्या होता है, दोनों साइड ऐसे दाते कटे हैं, एक बाई इधर को जाए अगले question पर चलेंगे लकड़ी चमड़े की filing के लिए किस फाइल को प्योग करते हैं लकड़ी का ठीक है लकड़ी और चमड़ी की filing के लिए जो हम यूज करते हुग क्या होता है फटा पड़ जवाब देजिए आप लोग राहूल मैंदर सोनू राजू गोलू प्रसांत राहूल राजेश अनिकेद ग्लोबल आइट यह नाम से भी कोई है विसाल राहूल सही है औप्शन ए जो है स्वरी स्वरी औप्शन है नहीं औप्शन सी रास्ट कट पाईल क्या होगा रास्ट कट पाईल होगा ठीक है लकड़ी या चमड़े के लिए मनें बताया भ अगले क्वेश्चन पे चलेंगे क्वेश्चन नंबर असी आपके सामने है ज्दी जल्दी से आप जवाब देजिए गा क्यों फाइल हों के कटव के ब्रस को लंबाई के साइट से थोड़ा बेवेल किया जाता है, question number 80, जल्दी से जवाब देजिएगा, question number 80 का, फटा-फट से जवाब देजिएगा, लैट सता हो की filing आसान करने के लिए, तही है, बी वाले जितने लोग है न, 80 का बी बहुत बढ़िया, ठीक है? ठीक है, जवाब देजिए, आप लोग फटा-फट, मैं थोड़ा तब पानी पी लेता हूँ न, गलास बुकराया, काफी टाइम हो गया, आप लोग भी पी लीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं, ठीक है, ब्लेट की किस पीच का उपयोग, कान से पीतला और काश्टार है, देखिए, ब्राउन्ज हो गया, ब्रास हो गया, काश्टारन हो गया, सॉप्ट मैट्रेल हो गया, इनके लिए जो हम पीच यूजिज करते हैं, ब्लेट का न, वह एक दसमलो आट हमया मॉला होता है, एक दसमलो आट हमया मॉला, जो 81 है न, 81 का जिन लोगों ने ऑप्सन D जवाब दिया है, बिल्कुल सही है, ठीक है, अप्सन D वाले जो लोग है, ऑप्सन D, बी गलत है, D जिनका है उनका बिल्कुल सही है, ठीक है, अगला कोशन आपके सामने है याजी छेनी का क्लिरेंस कोड़ बहुत अधीक है तो क्या होगा जल्दी से जवाब दीजे मैंने पहले बताया था कि अगर किसी मेट्रेल पर हमकोई चीजल काटने के लिए ऐसे यूज कर रहे हैं तो अगर क्लिरेंस कोड़ोता है अगर कम होगा तो छेनी फिसल जाएगी अधिक कर देंगा तो छेनी यह पर घुच जाएगा गड़ा कर देगी इसमें यही तो होगा तो आपसं बी वाला जो लो बस थोड़ा से अब जल्दी जल्दी बढ़ेंगे साथ देंगे तब मज आएगा ना थोड़ा से स्पीट बढ़ाते हैं ने तो फिलेट हो जाएगा काफी किस प्रकार के अथोड़ा का ओप एक रिविटिंग दिश के लिए किया जाता है फटा फट से जवाब देजिएगा बिल्कुल सभी आंसर है वास अवास यह वालो तो सब दो सभी आंसर दे रहे हैं रिविटिंग के लिए बाल पिन हैमर जो आप्शन भी आपका बॉल पिन बाल पिन हेमर के ऊपर बाल जैसा बना होता है रिवीट का हेड भी हमारा कैसा यहाद रखेगा याद करने का ट्रिक है अगला कोश्चन आपके सामने है डिलिंग ऑप्रेसन में काटने की गति की क्या है आपको मालूम होगा फार्मला भी इस उकल टू पाई डी यन अपान प्रस्राइब अख़ेवाद का एरे डूस्न बरहएं अपरी गन्ते हम्हूं में जाना माल इसलिए अजना है लोग है वे बुल घ्रेक्व मुत बने टीक्रदों आई है अभी तो किसना टाहें होता है हुआ हुआ इढ देखिए सनी सर कोई साहरी बोल रहे थे तो अब तक डालाइक भी बोल दी होते हैं ठीक है थे देख रहे हैं यहां पर पूछ रहा है इसचीच को क्या आप पुछ रहे हैं थे ठीक है प्टा पेषिकर रूप में चेहां के रहे हैं बिलकुल सही है आप लोगा तो पचासी के अंसर होगा वह यह सही होगा अगले कोशिन पर चलते हैं, थोड़ा समय तेजी करूँगा यहां पर, डिलिंग मतीन में एक्स पिरुट में चिनिद भाग का नाम पूछता है यहां पर, देखें, यहां पर इस चीज को पूछ रगा, जो डिलिंग मसीन में यह वाला हिस्सा है, इसको क्या कहते हैं, तो उसी में तो हम लोग क्या पकड़ते हैं, इसका मतलब यह क्या है, डिल चक है, आपसन ए, आपसन ए के साथ, जितने लोग आये थे, यहां पर, बहुत सही आये थे, बहुत अच्छी बात है, इमरान आलंसर टॉप टिन का सिस्टम लगा तो उसका नाम लीडर बोर्ड में दिखेगा, अच्छा, चलिए, मैं अगले दिन कोसिस करूँगा, अभी सोड़ी इसकी जानकाली नहीं है, मुझे, ठीक है, थेट का माइनर ब्यास क्या है, पूछ रहा है यहां पर, थेट का माइनर ब्यास, अभी मैंने आपको बताया था, कि जो हम लोग ट्रिल साइज निकालते हैं, उसी को क्या कहते हैं, माइनर डाया क्याते हैं, माइनर डाया ब्राबर क्या था, टैप साइज था, जिसे हम लोग मेजर डाया क्याते हैं, मेजर या फिर मैंने बताया था माइनस टू इन्टू D मतलब माइनस टू गुडे दी क्या था हमारी गहराई थी क्या थी गहराई थी अट्शं देख लिएज़ें यहाँ पर कोई मिल रहा है माइंटर उगल तू मेजर माइईन स्वाज ब्राबर गेए मेजर ब्यास मैनस दो गुड़े गहराई मैनल ब्राबर मेजर मैनस दो गुड़े गहराई अपन कौन था D 87 का D जितने लोगों ने दिया है ना 87 का D यह वाला बिल्कुल गलत था भाई है कुछ लोग यह कहां से लिए करके आ गए डी वाला सही है 87 का डी जो लोग हैं बिल्कुल सही कह रहे हैं आगे question पर चलेंगे जली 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 जवाब दीजिए इसको solve करना है ठीक है ज़िए क्या है 50 से 75 mm वाला और साइड मार किरिमिटर है जीदे उसे 25-25 से 50-50-75 वाला आता है इसका मतलब इसके दोरह जो हम minimum आप ले सकते हो 50 mm पचास में चोटी माप यह नहीं लेगा उससे जादा ही लेगा क्योंकि इसका मिनमम भी 50 है 50-50 वाला है इसका रीटिंग निकालने का तरीका भी ही होता है कि जो भी हमारी माप आएगी यहां पे न उसमें 50 मिनमम वाला जोड़ेंगे तभी में इसकी माप पता चलेगी क्योंकि यह 50 हमाल लेडी पहले से यह उसमें यह जब भी मापना मतला 50 सेहां जो सेहीं 2 कितना हो गया 50 50 63 63 63 वी 25 वेए हमारे पास यही न थे हैं प्लस यहां पर देखेंगे क्या macrometer की list counts, लिस्ट काउंट क्या होती है, 0.01 में होती है, into कौन सा बाद मिल रहा है, symbol का datum line से तो देखिए 10 हो गया, 11, 12, 13, 13 वाद मिल रहा है, 23 अब यहां पर देखें क्या हो जाएगा, 63.5, 0 लिखे या 5 लिखे दोनों एक यह बात है, ठेक है, य जीडरो दसमलो एक तीन क्या हो जाएगा तीन हो जाएगा पांच-छे हो जाएगा थीन हो जाएगा छे तीन देख लेजिए आप ये वाला जो लोग दे रहे थे ना बिल्कुल सही दे रहे थे 89 का option A इतने लोगों ने बताया था आप बहुत सभी जवाब है एक तो लोग जो है 89 का C या D भी बता रहे है एक एम गेमर पुस्पेंदर यह D वाला option भाई नहीं समझ आया एक अलत है ठीक है देख लेजिए आपर मैंने तरीका बताया है कैसे करना है अगर अभी भी ना समझ में आ रहा तो पांत इंपॉर्टेंट कोस्टन और जो स्रीज है वहां देख लिएगा वहां मैंने ज्यादा डिटेल में बताया हुआ हुआ है यहां थोड़ा मैं जल्दी बता रहा हूं ना वहां बिल्कुल अच्छे से बताया है मैंने ठीक है अगला कोस्टन है एक सिरूप में चिनित भाग का नाम क्या या वर्णियर हाइड गेज आपके सामने है वर्णियर हाइड गेज मैंने आपको दिखाया था प्रेटकल वाले वीडियो में वीडियो बड़ी नाम आ गया ह बड़ी काम की वीडियो है कुछ बच्चोंने कमेंट किया था कि सर इस प्रेटकल वाले वीडियो से ना सिर्फ माद प्रेटकल कर डाउट क्लियर हुआ बलकि थियोरी के भी कुस्ट कुस्टन तयार होगे और मैं देख भी रहा हूं कुसको कुस्टन आप हमें मिल रहे हैं तो अगर आपने नहीं देखा तो एक बार उस वीडियो को जुरूर देख लेजिए काम की वीडियो है कुस्टन के लिए तयार है बहुत अच्छी बात है देख देखेते हैं सोएगा नहीं कोई ठीक है यह तो मैं सोगे ना तो आप सुएंगे लगातार कोश्टन किया जाएगा थ्वाद जल्दी-जल्दी करते हैं तेजितों करनी पड़ेगी तभी काम बनेगा ना देकि यह पूच रहा है तो यह कि हमारे पास वह है फाइंट अच्छी स्लाइड जाएड जा थे में अगया अगर इसको पूचा उता तो यह फाइन अच्छी ने बताया ना बिल्कुल सही बताया था ना इंति कर दी वाले जो लोग है बहुत बढ़ियां ठीक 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 सर लेडर हम यह जो एफफ गेमिंग जी है अगली बार से जो आप सीच कह रहे हो ना उसको मैं कोड़ने की कोशिस करूंगा अभी तो खेर अभी नहीं हो सकता अभी हम तो फ्रक क्लास में बीजी है ना तो इसको निप्टा लेते हैं अभी मैं बता रहा हूं सार्ट में इसा नहीं कि मैं बिल्कुल ऐसे ही कर रहा हूं बाकि आप लोग 500 कोश्चन और स्रीज देखेजिए अगर ज्यादा अच्छी सा सम्मिना है मैं आपको इस बार बार बोल रहा हूं प्ले लिस्ट में जाए फिटर से उरी फश्टी रवल प् इस वाइस का नाम किया देखे यह वाइस था और यहां पे लगी वी यह पिन लियां से देखेंगे तो देखेंगे तो देखेंगा यहां पे पिन नार्मल होती ही तो बेंच वाइस हो जाता है देखिए यहां पे एक पिन लगा हूँ इस पिन को जब हमें खोलते हैं यहां हाफनट के दोरा यह पिंजुडा गया होता है वह हाफनट अलग हो जाता हो और हैंडल को बिना घुमाए वाइस को आगे पीछे किया जा सकता है जिससे कि जबड़े को आखाने से खुल सकते हैं और बंद कर सकते हैं इसलिए इसको फिक रिलीज वाइस कहते हैं जो अफ्रन ड आप लोग कुस्चन नंबर बानवे 92 जामू बिल्कुल 500 कुस्चन के अंदर यह आएगा अनिके प्रजापती इंटरनेट नहीं है देखिए देखिए देलों का नेट खतम होना शुरू हो गया है ना यही मैं कह रहा था मैं रहा था नहीं होता है जब तो नेट और बैटरी न प्रजाइगा इसका जवाप काफी अच्छा रहा है नीट टू का गयाईज के मतलब है आपका सए हो जा से ने नीट तूल-टलिया काम के आप लोगों ने बहुत सでもदिया है बहुत अच्छी बात है गोपाल अंकेत गज़ा बनिया सांदार आगे चलते हैं इस आप्रेशन का नाम कहते हैं कि यहां पर क्या है और यह एक जॉब है जॉब के दौर हम प्राइट सर्फिस लगा कि क्या चेक कर रहे हैं हम यह चेक कर रहे हैं कि यह जॉब जो है हमारे समतल है या नहीं क्योंकि इसकी मदद से कोई जॉब की जो तो बुजाएं जाएं नभे डिग्री पर है या नहीं इसको भी चेक कर सकते हैं मतलब फ्लैटनेस को चेक किया जा सकता है जो आप्सन भी जो बच्चे जवाब दे रहे हैं 93 का बिल्पल परफेक्ट आं कि यह बज़र आपको कमेंट करके बताईएगा सभी लोग आवाज प्रॉपर जा रहे हैं कोई दिक्कत तो नहीं है अबन जी अमन के रहे हैं सर्थ थोड़ा स्लोप आईए स्लोव आले के लिए आप ना है और मैं आपको बता तो रहां प्लेलिस्ट में चले जाएए और पांसों कुर्श्यन वाली स्क्रीज देख लिए वहां कापी धिरे-धिरे अच्छे से बताया है मैंने ठीक है अधिक है मेरे ख्याल से आवास सही जा रही होगी आपको याथलिक के बता दीजेगा कि हां आवास सही आ रही है अधिक है आवास सही नहीं जा रहे है अधिक है अधिक है यार मेरे याथ फोल में आ रहे है आप बजरा चेक किजिए अधिक है अधिक है अधिक है कौन सी मार्किंग मीडिया को रफ फोर्जिंग और कास्टिंग पर लगा जाता है यह अभी कोसे में और मैं पहले बता चुका है क्यों कि वायट वास मतलए चौक यह भी मैंने प्रेटकल वाले वीडियों बता है कि हम लों मीडिया के लिए जिससे कि हमें निसान साथ तब दिखाई दें मार्किंग मीडिया लगाते हैं चौक लगा देते हैं जाप पर फिर इस्क्राइबर से निसान लगाते हैं फिर डॉट पंच की मदद से उसके निसान को पक्का करते हैं असपस्ट दिखने के लिए ठीक है अगले कोस्टन पर चलेंगे 94 के जिन्होंने यह एंसवर दिया था बेखुल परफेक्ट था और बहुत ही सही जवाब था अगला कोस्टन है 95 का फटाफट से जवाब आना चलिए आप लोग का कि पूनत तेज किया हुआ डिवाइड बिंदू नहीं डिवाइडर रहाएगा जो डिवाइडर होता हमारा डिवाइडर की जो पॉइंट होता है उसको फिनिस करने के लिए किसका उप्योग किया जाता है लिवाइडर के पॉइंड को किस पर फिनिस करते हैं यह कुष्चन यह पूछ रहा है ठीक है किस पर फिनिस किया जाता है और इस टोण ऑप संडी काफि लोगों ने जो आप यहां पर आप संडी 95 का जिन्होंने डी वाला ओस्टन दे रहे ना बिल्कुल सही आप लोग द विवेल प्रोटेक्टर का उपयोग क्या है अगला कुछन है आप लोग के सामने मोहित मोहित तिवारे विश्वजीत पूछ रहे हैं सर जो आप पढ़ाते हैं वो बियार के आट एक जाम में आएगा ना बिल्कुल आएगा सभी इस टेट में कामन होता है ठीक है मोहित तिवारे आप कमेंट भी कीजिए कि क्या उंसर सही है सब लोग कमेंट करते हैं यह फटा परतबना मजा आएगा बेवेल प्रोटेक्टर का उपयोग क्या है चेक दर लेंद शेट दो वर्क पीस मीजर दे एंगल मीजर दे डेप अजय जबारे वर्क शेट करें कि चांदा करेंगा कोड़ को वाक पेंगा विश्याइए एग दो बच्चे में चले जा रहे एक का कोई मतलब नहीं भाई सी करेंके कहने दिखाएगे फाइल का नाम मता ही इस फाइल को आपको देख करके पैचानना है यह कौन सी फाइल है फटा फट से जवाब देजिए अगर कमेंट में एक एम राहूल यह कोई डॉन भी यहाँ पे आ चुका है गज़व विश्वजेत संदेब आप लोगा बिल्कुल सही जो आप देरें टिंकर फाइल जिन्हों नों भी ऑप्सन भी टिक किया ना बिल्कुल परफेक्ट टिंकर फाइल या आटो मोबाइल बॉड़ी को टिंकरिंग करने के पश्चा फाइल करने के लिए यूज की जाती है अगले कोश्चन पर चलेंगे 99 खोकली बेलनाकार जाब को पकड़ने के लिए किस वाइस को इसको इस्तिमाल किया जाता है खोकली बेलनाकार जाब अब खोकली हो और बेलनाकार हो ऐसे और बेलनाकार हो गया जब हमने बेलना और खोकला जाब बनाया था या क्या बन गया यह बन गया पाइप वही पाइप क्या होता है बेलनाकार होता है खोकड़ा होता है तो पाइप को पकड़ने के लिए या कई खोकली और बेलनाकार जाब को पकड़ने के लिए किसका यूज करेंगे तो देखिए कहीं पे पाइप को पकड़ने के लिए किसका यूज करेंगे तो देखिए कहीं पे पाइप को प सब्सक्राइब के अट है तो इस तक को भी कंपलीट किया जाएगा आस का टार्गेट है मेरा अधाइस बनाने का देखते हैं क्या होता है कंड्यूट और अन्य पतली ट्यूब को कातने के लिए हेक्टा ब्लेट के किस पीच का उप्यों किया जाता है तो इसके लिए जो पीच होता है वह मिनिममम वाला जी दो दफ्रों 8 mm वाला और जो आपका है सही हो जाएगा जिन्होंने 99 का यह दिया था ना बिल्कुल परफेक कि 2,25 को ने 0,25 तख कराओंगा जो पकुफिन का पूछ रहा है आप न दाइसा तक करवाऊंगा मैं चलिए इसको देखते हैं बिबिन प्रोफाइल को काटने है क्लिकि इस धादु काटने वाली साख औपयोग किया जाता है बिबिन आकार की पुफाइल काटने के लिए तो आलम ने यह जवाब दिया किसका भई ठीक है 99 का यह है बिल्कुल सही है कि सव वाला जो लुक्सी जवाब दे रहे हैं ना बिल्कुल ठीक है कि अगले कुशन पर चलते हैं इस तरह सतक पूरा भी हुआ अब आगे 101 पर ज़िए कि अगे में या कि मैं भी फाय्ड वाली सिर्फेस पर खरोच है चिप्स की उथ्पादान का न्यायरर क्या की सब्सक्राइब कोई सब्सक्राइब कर रहे हैं उसक्राइब क्या रिजन हो सकता है आप सम्सक्राइब आप लोग आंसर देखते हैं ठीक है 101 का जल्ड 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 जवाब देजीए ठीक है एक अक गेYemar का यह आ गया आसर यह और शहीन है ठीक है पिनिंग बिल्कुल सहीए जब फाइल में पिनिंग हो जाता है ना तब हम जब उस फाइल के दौरा कि रिजन के सरपेस की 파इलिंग करेंगे ठीक है तो यह बिल्कुल सही अंसर है अगले कोश्ण पर चलेंगे एक तो दो कि यह चीजल का नाम पूछ रहा है यह मैंने पहले भी फिगर बना के आपको बता दिया था कर रहा है कि शेनी के नाम के देख क्या है यह जाब है इस पर चेंड ड्रिलिंग की गई है मतल बिल्कुल सही है कोई दिक्कत नहीं इम्रान आलम सुरेंदर करन निकिता रजनीस राहूल बिनित्यादव पिंटु कनुजया अनिस गुपता रोई सरमा गाजा परफेक्ट है बिल्कुल बढ़ियां लगे रही है आप लोग मेनत किया है आपने वह आपकी कमेंट में साथ- आप लोग जवाब भी बिल्कुल बढ़िया दे रहे है कि यह हुआ थावड़े के चेहरे पर थोड़ी उतलता दी जाते हैं चेहरे पर नहीं फेस वह अलग फेस है ठीक है चेहरे अलग फेस नहीं है हमने बताया था निकि उपर जो गुल बना होता है वह पीन कहलाता है और बचने के लिए वह बिल्कुल बना दे रहे है तो चोट यहां पर डारेक्ट लगेगा तो किनारे को टूटने का डर नहीं रहेगा तो आप सम्झन वी जो लोग दे रहा थे एक सुतीन का भी कि किनारी की खुदाई से बचने के लिए वो बिल्कुल परफेक्ट सा बहुत ब गजव, बाफसा, एक सो तीन, बिल्कुल सही, चलिए, एक सो चार, पटा पर जवाब देजिए आप लोग, आगे बढ़ते हैं हम लोग, इस अथोड़े का नाम क्या है, आप लोग देख रहे हैं हैंडल है, और यह इसकी पीन है, पीन कैसे है, और हैंडल ऐसे है, मतलब जो पीन है, वो हैंडल के क्रॉस में है, इसलिए इसका ओफसन क्या सही होगा, बिल्कुल सही, जिन्होंने सीवल ओफसन दिया था, बहुत बढ ठीक है, एक सुचार का जिन्होंने दिया था, जवाब, वो लोग अब एक सो पांच का भी दे, ठीक है, एक सो पांच और कुशन आपके सामने, फटा फट से जवाब देजेगा, चिपिंग करते समय, छेनी के अच्छा और जॉब की सतय के बीच की कोड का नाम क्या है, यह क चीजल के एक सीज़ और जॉब की सतय के बीच की कोड की बात कर रहा है, तो वह क्या होता है आपका, एक सो पांच का, बहुत सही, मनोज, रोसन, सचीन, राजू, राहूल, अनेस, ठीक जवाब है आप लोगा, बिनै जी ने दिया है, राजू, गुपता जी ने दिया है, इ जो डी वाला है, जो लोग ऑप्सन डी दे रहे थे ना, वो बिल्कुल परफेक्ट है, और बार बार मैं आप से कह रहा हूँ, यह मेरे फुफा जी है, कुछ सोच रहे है, नाम आपने बड़ा कतरनाक रखा हुआ है, कि आप जब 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 कि आप कौन से कुश्चन का जवाब दे रहे हैं, पहले कुश्चन नम्ब लिखे जैसे 106 है, पहले लिखिए 106, फिर उसके आगे लिखिए कि A सही है, या B सही है, या C सही है, आई बार समझ में, तो इस टाइप से काम कीजिए जब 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 का, ठीक है, दातू की हुए प्रापर्टी क्या जो तूटने से पहले कोई अस्थाई बिकृति के अनुमती नहीं देती है, वह मतलब तूटने से पहले वह डायक तूट जाएगी, पर उसमें कोई डिफॉर्मेसन नहीं आएगा, या तो जो उस रूप में राएग या डाय कर जाता है, इसमें कोई भी अस्थाई बिकृति नहीं आती है, तो जो भी बच्चे थे, उनका जवाब बिल्कुल पर्फेक्ट था, 106 का C वाला, कोई ये कौन है, देश प्राण करके है, 106 का A दी है, वो बिल्कुल गलत है, और एक दो बच्चे तो मुझे ऐसे भी दिख जाए, जो 106 कूशन में 107 करके आंसर दे रहे हैं, अगरा इस अफिटर से इंडियर, सर जी आपकी इंस्टिट्यूट कहां पर है, सर जी, डाट बता होने क्या, इंस्टिट्यूट जो है, क्या कह रहे है, इनिस्टूट, हमारा इंस्टिट्यूट जो गाजीपूर में है, उत्तर प्रदेश के गाजीपूर डिश्ट्रिक में, ठीक है, आप नेट पर सेल्च करेंगे, आर्ट एंड ग्लोबल आईटी आई, आपको एड्रेस भी मिल जाएगा, अगला है, गराई मैक्रिमेटर में, एसको पूछ रहा है, कि यह क्या है, यह हमारा क्या है, यह होता है इसको क्रेंड जाएप डौच यह होता है हमारा क्या स्टाक, इसको फिंबल बोलते है, और इसको जो है, हम लोग कैप बोलती है डिप्त मारी मेंटर में, यहां पर रैचेट स्टाप बोलती हैं, पहले भी बात किया था, ठीक है, रैचेट स्टॉप या पoric by बोलता है, थिक कोशिस रहेगी कि एक हम पर की जो हैं जो हेंड टैप होता है मतलब वह टैप जिसके दोहारा आंत्री चूडी चाटी जाते हैं उसे मतलब हात से अगले इसे पर कुछ जाते फ़र की दाते हैं उसको गोरकपूर से हैं मेरे फुफा जी जो है ठीक है यार आप अपना नाम बड़ा कतरनाग रखे वाएं अनिस अनिस पियो सही है सही जवाब दे रहे हैं आप लोग 108 वाला जो जवाब आया है इन्होंने ए दिया हुआ है एक एम गेमर यह सुरू से हमारे साथ बने हुए है और इनका जवाब भी कापी सांदार रहा है 108 वाला यह सही है वह चेंपर किसलिए होता है जिससे कि हम लोग उसे होल में एक सीध में रख सके बिल्कुल सीध में रह सके इसलिए आगे उसका चेंपर किया जाता है कुछ दाटा अगले question पर चलेंगे थोड़ा जल्दी जल्दी जवाब देजिएगा आप लोग जल्दी जल्दी हम आगे भी बढ़ता के ठीक है इस drilling machine का नाम के देखें drilling machine का नाम पूछ रहा है यह है कौन से drilling machine है तो यहाँ पे आधित्य अंकुष अनेश संकर पंकच गजब सांदार जव है यहाँ पर आगया calculation वाला यहां से मैं अलका साथ आपको ट्रिक बता देता हूं जिससे कि आपको आसा में solve कर पाएंगे देखिए यहां पर है कंसमें ब्रिटिस में मिट्रिक वाला तो काफी आसान है ब्रिटिस की बात कर रहा है ब्रिटिस में जो लिस्ट कांट होता है माइक्रो मीटर का हुआ होता है आपका क्या लिस्ट कांट जीरो जश्मलों जीरो जीरो एक इंच होता है ठीक है हमसे पूछ रहा है इसकी डिडिंग तो हम लोग इसमें क्या करेंगे ना इसमें मैं आपको थोड़ाँ सब्सक्राइब कर बता देदा हूं जिससे आसानी से ह नौवें लाइन कि बिल्कल स्थीद मेंं वह यह है अब हम पहले इसका में एक है दो है नौवें है यहांवा डॉ भाग किये गाया है दो बड़े बाग की बीच मेंट न स्लेक्ट नहीं alright तो हमें इनका नाम पता होना चाहिए, नाम का मतलब की मतलब इनकी value क्या है, जैसे अगर माल लीजे यह 1 है, तो यहाँ पर क्या रहा होगा, यह जो छुटा वाला है, यह 1.25 रहा होगा, यह जो इसके बाद आया होगा, 1.5 रहा होगा, फिर इस पर जाएगा, तो 1.75 आएगा इस वाले पर जाएगे तब 2 होगा, मतलब एक खाना, दस्मलो 2.5 का है, एक खाना, car .25 यहाँ पे पर यहां पर दस्मलो 5, प्रिया पे दस्मलो 7 साथ 5 फेर यहां पर एक तो एक से क्या दो हो जाएगा तो हम लंग इस टाइप के question में क्या करेंगी न improves कि जैसे याँ एक है जो मोग दस्मलो ले ले लिए कि हमारे पाथ द मं लो यहां पर 10,25 हो जाएगा 10,125 यहां पर 10, दखी इसे में ट्रिक बता रहा हूसा, निकालने का का भिगहें हैем 10,25 इहां यहां वागना यहां यहां वाली याःम वाली लाइन कि इसको बताएगी 10, knowledge इसके आगे यहां पर दिख रहा है यहां पर बनाने एक और यहाँ पर हमें दो दो खाने दिखाए देंगे एक भाग दो बाग तो तो दो दो यहां पर यहां यहां पे जायेंगे तो क्या होगा जो नॉफ दो पांच बढ़ता जा डिए न तो यूझे करेंगेड़ सुलोघ कि टीन पांच जीरो प्लिस का सब्सक्राइब से जोड़ लेजे दसमलो जीरो जीरो ना जोड़ देंगे दसमलो तीन पांच ना तो यह तो निकालने का तो अब ने साइट में बताया ना तो जिन्हों ने दिया था 110 कषी वह बहुत ही तेज लोग है और बहुत ही जवाब है एक दो बच्चों का यान इसको ने डी आप्सन द प्रोटेक्टर के सथिगता क्या है गार वर्नियर वेवल प्रोटेक्टर 111 जल्ड़ जल्ड़ जवाब Cel humble 111 यह जो लोग दे रहे हैं 5 विल्कुल पर्पेंड डारा हो जब है और है ओसन सी 5 मिन इत ठीक है मैंने बताया था तो वर्णियर वेल प्रोटेक्टर के दौरा एक डिग्री के बारा हुए बाग या कहिए एक बटे बारे डिग्री या पांच मिनट पांच मिनट के एक उदेशी में माप ली जा सकती है ठीक है आपको सी बिल्कुल सही रहा अगले कुश्चन पर चले पर चले करता है कि अंप अठीक है के जरी है मैं अबते यापकरा इसको ल высок के चार आ यह व notions के 5 cm सेटी में 100 संटी interject होगा तो यहां देखिए 45 होगा ना 45 देखिए 41 42 43 44 45 वली लाइन है बिल्कुल परफेक्ट ऐसी पीछे आते हैं अगर 46 यह बड़ी वली लाइन यहां पर आधे पर यहां पर 35 रहा होगा तो जीरो कहां है 36 यहां होता ना यह जो जीरो नीचे वाला यह 35 थोड़ा आगे है इस लाइन सीध में पसी साथ इंटू लिस्टंट कितना होता हमारा वर्णनेर के लिपर का 0.02 एम होता है में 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 होता है में में तो यही करेंगे 0.02 और लेजिए 35 प्लस पचीस दुना पचास जीरो दूनों को जोड़ दीजिए 35 दूनों पांच जीरो यह आगया क्या है में मज़ा आजा एक सुबारा का डी कितने लोगों उन्हें अफसन डी दिया है फटा-फट जवाब दिजिए आप लोग आगे लिखे कोस्चन नंबर में बार-बार के रहा हूं तभी मज़ा आएगा मज़े समझ में आएगा कौन सा अंसर देरें आगे कोस्चन नंबर जरूर लिखिए आप लोग डी वाले बिल्कुल परफेक्ट हैं जिन लोगों ने डी अंसर दिया था यह मेरे फुपा चीज़ जो है कमाल कर जो सर्फेस प्लेट होती है उसका पूछ रहा है ना सर्फेस प्लेट हमारी क्यों स्ट्रेस लिव गुड क्वाल्टी का स्टारन की बनाए जाते हैं 113 कोस्चन नंबर पहले लिखिए 113 उसके बाद आप लोग जवाब देजिए 113 का कि इस वाले जितने बच्चे है ना 113 पे सी मज़दार है विक्रिती को रोकने के लिए टू प्रिवेंट डिस्टोरेशन ठीक है इस ट्रेस प्रिशनी रहती है ताकि उसमें कोई विक्रिती ना है अगर आपके मेटल में इस्ट्रेस होगा तो उसमें तना उतन होगा तो उस पर बढ़ेंगे थोड़ा जल्दी जल्दी चलते हैं फिर एक बार थे स्विट बढ़ाएंगे यहां पर थोड़ा समलो कि समायोज्य समातर ब्लाग का मुख खिलाब क्या जो एडजेस्टेबल हमारा होता है उसका क्या जो एडजेस्टेबल पैलल ब्लोक मैंने आपको बता आबच्ट हैएख सही पोजिशन पर इसक्राइबर को सच्राइबर को सच्छाब करने के लिए किसका यूठ किया जाता है यहां पे अबहुत सब։ढ़ के और यहां ठीक है, fine adjustment screw, देखें, सही position पर ले जाने के लिए, fine adjustment करना पड़ेगा, वो fine adjustment screw के द्वारा होगा, किसमे, universal surface gauge में, D वाला option बिल्कुल सही है, जिन लोगों ने D का option दिया था, बहुत ही सांदार रहा, बहुत अच्छा रहा, ठीक है, अगले question पर चलेंगे, देखें, सबसे आ meter, और 1000 mm, बिल्कुल simple सी चीज़ है, और option C आपको दीख भी रहा होगा, यहाँ पर, और यहां कमेंट में भी मैं देख पा रहा हूं, सब लोग बिल्कुल सही answer दे रहे है, जमाल अद्दीन, इपक पांडे, धिरज, नेहा, उमेश, गरजा, वितन, चापे पड़े हो, आप मतलब गलत आ रहे हैं, बहुत रियर, मतलब ज्यादा तर बच्चों ने पढ़ाई कर रखी है, जो कि बहुत अच्छी बात है, थोड़े थोड़े एक दो क्वेश्चन में एक दो बच्चे बैख जा रहे हैं, यह तो बहुत ही मज़ेदार है, ठीक है, यहां पूछ रहा है इस V-Vlog का नाम क्या है, देखी बहुत ही आसान होता है इस टाइक की कुस्चन का जवाब देना, आप इसमें देखेंगे जो ऊपर वाला हिस्सा होता है, जिसमें जवाब को पकड़ा जाता है, इसको बोलते हैं, लेबल, और साइड वाला हिस्सा जिसमें को फताया जाता है इसको बोलते हैं group, group, तो हम देख रहे हैं इस V-block में क्या है, कि एक label है, और एक side में एक group कटा हुआ है, ऐसे नहीं कि इधर होला, एक ही side का group काउंट किया जाता है, इस नहीं कि एक ही side का count करना, तो इसमें एक label बना हुआ है, और एक group है, मतलब सिंगल label, single group, option देखिए, option ज single group का पोता है, जब उपर भी label बना हो, नीचे भी जाओ को पकड़ने के लिए से काट दिया गया, उपर नीचे दोनों कटा हो, देखिए, एक label यहां, दो label, double label हो गया, और side में एक ही group है, तो इसको double label, single group हो जाते हैं, single label double group का पूलते हैं, देखिए, single label का मतलब बस उपर आला एक ही label हो, और जो group था, यहां पर एक और group कारती है, इधर भी और जार भी, तो एक ही side count करेंगे, एक दो, दो groups हो गया, और एक ही label है, तो single label double group, तो यह आसान तरीका है, बिल्कुल, ठीक है, बी वाले बिल्कुल सह इसको कहते हैं, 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 मिच्क छोटेक्टर हेड में भी होता है और डिन्हों ने और इक रखने सद्धा कि एवर का फैके संकर वर्म अगाँ कि तब आप साही करते हैं जब पत्र उपर पूछ रहा है यहां पर स्क्राइबर कहते हैं ठीक है दी बिलकुल नहीं होगा बी वाला इसक्राइबर रवाब बिलकुल चविक है कि इसमें कौपी बच्चे कंर्छट्रभिज़ई डी नहीं होगा भाई बी फिस sich अ वह था जब यहां नीचे यहां पर पूछ रहा है सथ एंप étant टवकैर है थीछा है इस्टुडेंट नाम से किसी के आईडी है आपका तो नाम ही नहीं है इस्टुडेंट लिखा हुआ है ठीक है अगला कुश्चन है राउंड बार के केंद्र को खोजने के लिए मैंने पहले बताया था राउंड बार को निकालने क्लिक इसका यूज करते है पटा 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 जवाब देजिएगा एक सुननिस का बिल्कुल सही बिल्कुल सही बी बी काफी सारे लोग भी जवाब जवाब दे रहे हैं जो कि बिल्कुल सही है option भी सही होगा जैनी के लिपर जैसे हम लोग और ले के लिपर रहा है हर्भो प्रोडाइट के लिपर के नाम से भी जानते हैं ठीक शैनी में ए से चिनीद कूल का नाम ए नहीं अर्फा कहना चाहरा है तो अल्फा ज़न खहा है इसका नाम प्लिए जिस्की नाम प्लिए अलफा ओ시간 या बीपा होगः या या ऑवल एंगल गामा हो गया को पूंच तक नहीं जोग ऑन्था 122 बिल्खोल सही बिलुक। प्रफेक्ट ही ओसे आगे चलते हैं लोग अगला कुस्चन है माला सामने को कारण ने के लिए किस छी द सांदार मुक्राइब या आयल मुक्राइब ने के लिए मैं पहले पूताया था राउंड मांसी मांसी आफ रांड आपसंडी जो है बिलकुल सही है और यहां पर काफी सारे लोगों ने ज़िए भी मैं गजब 121 जिए अगले कोश्चन पर चलते हैं मार्किंग के लिए मार्किंग के लिए मार्किंग के लिए मतलब आपको याद होगा कि जब हम जोग बनाते हैं तो सबसे पहले लगाते हैं मार्किंग मीडिया मार्किंग मीडिया के रूप में चौक लगा देते हैं मार्किंग मीडिया लगाने के बाद इस्क्राइबर से उस करने के लिए हैमर चाहिए होगा जो दॉट करने के लिए उस मार्किंग करते समय है जो हमने हैमर यूच किया उसका वजन क्या होता तो हलका है मर्यूच किया जाता है वह यहां पर पूछ रहा है तो जो ऑप्शन भी बहुत सही का पीडियो 120-122 का भी दे रहे हैं 200 ग्राम 200 ग आगे चलते हैं तो कि बिकड़ फाइलिंग की अनुसी तरीके को प्रभाव क्या है उप्ट करते हैं इंप्रॉपर तरीके से मुस्टारी करें सही तरीके मतलब डियागोनल फैलिंग क्या होती है कोई जा पर फाइल को इधर सीधर को चलाएं ऐसे-इसे फिर फाइल को घुम हो जाएगी किसी को हम लोग डाइगोनल फैलिंग क्याते हैं पूछत रहा अगर हम क्या करें अनुछी तरीके थे सब्सक्राइब अगर हम लोग डाइगोनल फैलिंग नहीं करते तो क्या होगा 123 का 123 का सही है ठीक है बहुत बढ़ी हाँ जो लोग जवाब दे रहे हैं आपे न बहुत सही जवाब है आप लोग का A वाला option A ठीक है बहुत बढ़ी हाँ कि वेलिड जवाइन अवर कास्टिंग से अत्रिक धातों को हटाने के लिए किस छेणी का उपयोग किया जाता है यह ऑक हम लोग पहले कुश्चिन को हटाना है तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं प्लाट कीया है कि क्यां ओसटनेर नहीं है कि गजब बहुत बढै एक सचो बीस के हाँ पर काफी लोगों ने जवाप दे दिया है और जो कि बहुत ही सही अंसर एक संदार ही अबढ़िया कि यह कर दिया कि पुंफा जी नान त्व देनाज के लिए डिया इट laughs अपर नराज हो जाते हैं पर यह वाले तो काफी खुश लग रहे हैं सारे आंसर बिल्कुत सही करते हुआ आगे बढ़ रहे हैं एक एक यह पर पूछ रहे हैं बता दो को नहीं है रूपा रानी काफी गुस्य में सांदार ठीक है यहां पर वहले साथ जदूब्जे कुई बिख चास जा सकती है इसन सांदार प्रूब्जी आएगे आप लोग देखिए और शेखता है कोई आरे लिगंगी क्लासर जरूर र पर कोई सीवियो पर लाहेंगी जरूर। ठीक है। इस फाइल करना हम क्या है? देख है यहाँ पर फाइल कैसी दिख रही है, गोल-गोल सी दिख रही है, गोल-गोल ड़ाएं, रोट्री मतलब गोल-जोल और फिगर में भी गोल-गोल, तो ओफ्षन भी आपका? ठीक है सांदार आफसा नहीं है ना 125 का है कई सारे लोगों ने जो रही सालम बहुत बढ़िया देश प्राण कुनाल साहूद इपक पांडे बहुत सही आप लोग बहुत बढ़िया मैंने आपको पहले भी बताया था कहां आप ध्यान लगा रहे हो कि कहीं से भी हो आप किसी भी स्टेट से हो कोश्चन सब में यही वाला आएगा ठीक है सब क्या स्लेबस पूरे इंडिया में स्लेबस सेम होता है तो उसके लिए टेंसल देने की जरूबत नहीं है फाइल के फेस पर चाक क्यों लगा आए जाता है जो हमारी फाइल होती है हम लोग उतके फेस पर थोड़ा चाक लगा देते है ना चाक तो वह क्यों लगाते है वही कुछ से नहीं पर पूछ रहा है और सबसे अच्छी बात यह है कि जवाब मतलब बिल्कुल सही सही आ रहे है यह बहुत बढ़िया चीज़ है ठीक है आपना बिल्कुल सही जवाब दिया कि पेनेट्रेशन और पिनिंग को कम करने के लिए ठीक है मतलब इससे क्या होगा कि जब फाइल पे लोग चौक लगा देंगे ना पेनेट्रेशन का मतलब को ज्यादा मेट्रियल नहीं उतारे जिन्हों ने सीव अलाइंसर दिया था ना बिल्कुल बढ़िया था ठीक है एक कुस्षन देख लेते हैं छोड़ा मैं छोटा कर दे रहा हूं अब ठीक है फाइल पिछ हेक्साब्लेट का उप्योग क्या है फटा फट जवाब देजेगा ये भी कुस्षन में पहले बता चुका हूँ और भी पीछे में बताया था था फाइल पिछ हेक्साब्लेट ठीक बहुत बढ़िया जो जवाब आ रहे हैं आप लोगों के बहुत ही जबरदस करते रहें जो लोग जानते हैं जो लोग नहीं जानती हो लोग पटा पट सौल किजीए तब मजायेगा न खिक है यहां पर देखर यह है M10 x 1.25 के लिए ब्यूद साइज की बताता है दूसरा ओला हमें पीच को बताता है तो टेफ साइज हमें 10 मिल गया माइनस 2 इन्टो डी बराबर क्या होता है 0.61 इन्टो पीच होगा अब हमें पीच कमा नहीं पता है एक दस्मलो दो पांच तो यहां पर हम रख लेंगे डारेक्ट एक दस्मलो दो पांच ठीक है गेड़ दुना तीन हो जाएगा पहले गुड़ा करके तभी घटाना तभी अंसर सही आएगा इन्टो जीदो पॉट्ट 6 वन अब 10 माइनस यहां तीन एक कम तिन तीन चेक अठा रहा है दो अंक पर दस्मलो एक दस्मलो एक दस्मलो एक दस्मलो अब देखेंगे यह किस के करीब है किसी के करीब नहीं लग रहा है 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 यहां पर होना चाहिए था एक पहला जो ऑपन है इसलिए ग्रवड़ रहा है करने का तरीका आपका बिल्कुल यही है इसमें कोई दोराय नहीं है यहां पर आठ दस्मड़ों एक साथ दिखेंगे तो यह लगबग आठ दस्मड़ों दू के करीब रहेगा इसलिए यहां पर आप साही कर सकते हैं यहां ऑप्सन थोड़ा मिस्टिक हो गया है इस इसको देख लिजेगा आप लोग 128 वाला है 128 का बी बी नहीं सही होगा बही 128 का इस सही होगा जब मैं आंसर सही कर दूंगा तब पहले आंसर तो अगर बढ़ हो गया तो ना ठीक है ऐसे डिल में अंनों चैहिए मरत थोर्यफ विध station के बांने है थो मैं तो और परयो इतना परसान क्यों हो धुत कैने में I agree हज़गे उसके बीच का नाम क्या है हमारे पास क्या ड्रिल है उसमें फ्रूट की बीच का भाग उच रहा है ड्यिल होती है ना बीच का जो भाग बसता उसको हम लोग वेव कहते हैं क्या कहते हैं जिन्होंने आंस्वर यहां पर दिया था बी वाला ना बिल्कुल सही था ऑप्शन बी वाले जो लोग दे रहे हैं वेव 139 का वह बिल्कुल सही है अगले कोश्चन पर चलेंगे यह थोड़ा सा देखिए न अगर मैं इसमें जो वैल्यू आएगी हमारी वह अधिक कोड़ वाली आएगी तो अधिक कोड़ की वैल्यू के आएगी तो हम नॉर्मल माप लेने के बाद उसको 180 डिग्री में से घटाएंगे तब हमारा एंसोर आएगा जब भी एरो लिप्ट साइट को बना दें तो जब हम रीडिंग पढ़तें तो रीडिंग पढ़ने के बाद उसे हमें अगर राइट साइट को एरो बना हुआ है तो जो आएगा वही लिख देंगे अगर लेप साइट को राइट एरो है तो हमारा जो माप आएगा उसके एक सवस्ची में से घटाएंगे ठीक है तो पहले देख लेते हैं यहां पर मान क्या है हमारा यहां पर 20 है 20 के बाद 21 वाली लाईन है 22 वाली राइन एरो कहां दिखाया क्या है उसके 20 पहले चैट आगे, और यहां По 2 ऐस दिखाया क्यारो है, 20 से थोड़ा सा आगे है तो Communism, 22 दिगए है अब यहां मिनट वाला यहां पढ़ लेंगे तो देखिए एरो यहां 30 के सामने है तो कुछ पढ़ने कज़रों सी नहीं है 22 दिग्री यहां मिल गया 32 दिग्री 30 मिनट अब हमें जो मान आया है कौन ता यहां नियून कोड़ आया 90 दिग्री से कम आया लेकिन जब भी इधर का गयर होता है तो अथीक कोड़ वाला होता है मतलब हमें 180 में से घटाना पड़ेगा तोris आइंच्वर मिलेगा तो हम क्या करेंगे 180 दिग्री और गटाली तेस गया 30, 30 मिनट अब यहाँ पर 9 मसर्थ 2 गया साथ साथ में से दो किया पांच एक 177 डिग्री 177 डिग्री 30 मिनट और तुम देखिए जिन्होंने आंसर दिया 130 का सी ठीक है यह कोई भाई है बचकंडा भाई कहो नहीं नहीं आंसर तो बड़ा सही दिया खुब सी-सी लिग दिया है विस्वजीत ने भी बिल्कुल सही आंसर दिया एक प्रजापती सही आंसर है सी वाला एक 177 डिग्री 30 मिनट मन्या को तरिका भी बताया बिल्कुल आसान था ज्यादा इसमें दिमाग नहीं लगाना है अब भास्ट पड़ाओ ठीक है अब आप स्पीट बढ़ाता हूं यादे बारी माइक्रोमिटर का कौन सा भाग में आपने एक सत्या की बीची समान दबाव पनस्चित करता है किस मैक्रोमिटर की दौरा समान दबाव लोग सुनस्चित करते हैं तो यहां पर दीपक पांडे अगले कुशन पर चलते हैं ठीक है इतना इस फिर्मिटर सही रहेगा वर्नियर हाइट का कौन सा पार्ट मुख्य स्लाइट का एक इंटेग्रल पार्ट है ठीक है इंटेग्रल पार्ट का मतला है कि अभिन भाग मतलत जो उससे अलग नहीं है उसके साथ जुड़ा हुआ रह तो मुख्य स्लाइट के साथ कौन सा इसा भाग जुड़ा हुआ है जो इससे अलग नहीं किया जा सकता उसका अभिन निश्सा है जिससे अलग नहीं कर सकते है तो आपका सही हो जाएग है 32 का यह जिन बहुत सही तो इससे अलग नहीं होगा वह भी इसका नहीं हो सकता है जाओ क्लैम यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर आ जाएगा यह तो इसके साथ जुड़ा ही नहीं होगा अगले कुश्चन पर जलेंगे कि गहराई को कैसे मापा जा सकता है फटा पर जवाब देजिए आप लोग 133 नंबर स्वारी 34 नंबर है हमारा सामने ठीक है डेप्त माइक्रमीटर की ज्यादा रेंग तो इसमें कुछ हमें बढ़ाना पड़ेगा जैसे आप लोग अपने हां देखते होंगे घरों में बोर्ड होता है ना बोर्ड तो अब अगर हमें कहीं पे एक्स्ट्रा बोर्ड की जरुद पड़ती है ना बोर्ड को बढ बहुती सांदार रहा और बिल्कुल सही रहा अच्छी बात तो यह है कि 90 लोग अगर सवाल का जवाब दे रहे हैं तो इसमें से 89 लोग सही जवाब दे रहे हैं बिल्कुल सही ठीक तक यहां देखतेमें हैं व्लैंअ मैकर मीतर में इसवाब की का यह मांवें? कि मैंने आपको बता दिया क्या क्या करना था आ जैसी यह 7 है तो मैंने ब्ला था झूट सर्मल मोलीजिक यह 10 लोग 7 है अब इसमें क्या हो गाए 10 लो फ तो वह मांच हो जाएगा मेंगा में ता दस ग्यादर बार हमें वाले बिल्कुल सीर्ड मेरे इंच वाला है ठीक है अब यहां पर पहले देखिए दस्मलोग 775 और यहां पर गुड़ा करेंगे तो दस्मलोग 012 अब इन दो नोग जोड़ दिए इसके निचे लिख लेते हैं दस्मलोग 012 527718 72787 अप्षन कुम सा है देखते हैं यहां पर 135 का बी दिया है 135 का जली जवाब देजिए ठीक आ रहा है 135 का भी दस्मलोग 787 लगता है मैंने यहां पी निकाल दिया उसके बाद आपने जवाब दिया गया चलिए ठीक है अगला कोशन देखा जाए मापने के दवरान बेवल प्रोटेक्टर कौन सा इस्सा इंक्लाइंट सता के क संपर्क में होता है जो हमारा योइसे कुछ सथा है यह साहरे है इसके हो ब्लेड तो ब्लेट वाली सता के हिस्सा इसके संपर्क यह बिल्कुल सही था बिल्कुल सांदार सा बहुत ही बढ़ी हाँ रॉक्स गेमर 136 का भी बता रहे हैं जो की गलत बात है और सवाल का जवाब भी गलत है ठीक है सी वाला बिल्कुल सही है अगले कुश्शन पर चलते हैं एक साति डिल्लिंग में कौन सा भाग विभीन गतील करने के लिए है ठीक है डिल मसीन में कौन से भाक से बिभीन गती अलग अलग गती प्राप कर सकते हैं फटा पड जवाब देजिएगा चंचल के कि यह आसान कुश्चन है इसमें दमाग नहीं लगाना है खुजबु वर्मा एस आर्मी नमन्मंडल नमन्त है प्रकास है ठीक है जिन्होंने अगर तीन फुली होता है इसे इसे प्राप करने के लिए द्रिलिंग मसीन में यह भी वीडियो में ने बनाया था इसमें बताया था और उस पुली को दिखाया भी था अगला विदियों का जवाब देजीगा पेड़ेश्टर इसका नाम पूछ रहा है क्या है फटा-फट जवाब दिजिएगा कोस्टन नंबर एक सवड़ती इम्रान आलम सही है साइरी सफर एक हो है बक्सर भी आर ठीक है मनीश राज बिनीत यादव चलिए ठीक जवाब जा रहा है आप लोग का जो आप्सन है यह आपका टूल इसको यह जो यहाँ पर सिशा की तरह लगा हुआ है यह आई सील्ड जिसके चीप सुगर हो आपको यह आपको मिना आए और ग्रेंटिंग विल आपका जो यह दिख रहा है ग्रेंटिंग विल है हुआ है धीपक पांडे कि उनका जवाब बहुत सही रहे रहा है मतलब सबसे पहले आजा रहा है मैं देख रहा हूं इनका कमिन्ट बराबर बहुत ही आदार जवाब रह रहा है इनका बहुत बढ़िया हुआ हो अगला इस फाइल का नाम क्यागे है ए फाइल यह बिखाया गया और इसका नाम पूछ रहा है ठीक है पहले भी आ चुका है फटा पर जवाब देगे ते कुछ में पहले बता चुका हूं 149 बहुत बढ़िया यह बचकंडा को नहीं आरे बड़े खतरनाक इनका पी जवाब सही आ जा रहा है देख रहा हूं मैं पूरा बढ़िया ठीक है अगले कुछन पर चलेंगे तो बहुत ज्यादा कुछन आ गया था और यह वाला भी होई अलत है अगर वाइस हैंजल को ज्यादा टाइट कर दिया जाए तो क्या होगा ठीक है नीला में आदो तेजस कोली सीवानी राजपूत सर्फराज हुसैन अर्पिस सुकला मनिस कुमा सही है आप लोग का बिल्कुल सही जवाव आ रहा है ज्यादा कर देंगे तो क्या दिक्कत होगा इस पिंडल दैमेज हो जाएगा एक सचालीज का यह जितने लोगों नहीं आंसर दिया था बिल्कुल सही था आप लोग होगा आगे चलते हैं ठीक है आगे देखिए कौन सा क केलिपर है जिससे हम लोग फाइन एड्जेस्मेंट बिल्कुल एकुरेट एड्जेस्मेंट थोड़ा सा कम जादा करना तो उसको भी कर पाते हैं किसकी और से संभाव हो पाता है एक तो टालीज का जवाब दिजिएगा आप लोग बहुत बढ़िया इसी जोज के साथ तही है कि मेरे फुपा जी ने फिर यहां पर सांदार जवाब दिया है गाजया है बहुत बढ़िया कापी आसान भी है ठीक है नीरज मनीस दीपक पांडे ने फिर बहुत इसांदार जवाब दिया बहुत बढ़िया इमरान अलम सर्फ राज हुसैन ठीक है आपको सही जवाब दे रहे हैं सर्कुलर सा जो सर्कुलर सा होती है न यह पढ़े क्रास्टनेरिया भारी और पीस को काटने के लिए कि मार्किंग टेबल को कास्ट आयन का क्यों बना जाते हैं 143 का आप लोगा एंसवर देखिएगा 143 फटाफट जो आप दीजिएगा 143 कि मैं इसका गलत हम जाती का का यह खें गाको बनाए रकम टर्ट होता है। अ सवे लुक्त फिरेंगा बनाए रखता है च्छाइव कर देदि लिएगते हैं इस बिलकी अगरा मेंदे जिर्धे बिल्कुल तो यह बिल्कुल ही गलत है आप सुन सी यहां पर सही रहेगा तो जिन लोगों ने आप सुन सी वह जवाब दिया था ना बिल्कुल परफेक्ट था और बहुत यसांदार्थ बढ़िया है आगे चलते हैं कि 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 145 जवाब देजेगा आप लोग कि निकिल कुमार गुपता अर्पि सुकला रंजिस तॉर्ट गुड थॉर्ट अखिल पांडे अर्पि सुकला रामा चतुरुवेदी रूपा रानी सही जवाब आ रहा है आप लोगा क्या है आपके पास है यह यूनिवर्सल पीछे देखाता है या क्या आपका बेवेल गेज जो लोग आपन यह दे रहे थे 144 का ना उनका जवाब बिल्कुल सही था ने इस कुश्चन पर चलेंगे कि काफ़ी कमेंट आ रहा है सेकेंडियर का जवान हम लोग दो दिनों में कराएंगे ठीक है जल्दी कराएंगे सेकेंडियर का टेर्फन मत लेड़िए किस फाइल का उपयोग डाई और मोल्ड के निर्मार के लिए कौन से सामने कौन से फाइल डाई और मोल्ड की बात कर रहा है तो डाई और मोल्ड के लिए किसकी जीच पर पर कमेंट कीजिएगा 145 ठीक है रोटटरी फाइल जितने दो रोटरी फाइल जवाब दिया ता न सही था एव हाले जो लोग 111 पाइलों के बीच फशी दातो की चिटोड को हटने की विदी क्या है मैं अभी बता चाहिए कि 파ाइल से हम और फाइलिग करते हैं तो जो बुरादिया होते हैं in metal ले वह फाइलों को दातों की बिच में भर जाते है तो उनको पीनिट भुला जाता है, फाइलों कीपीनिग उससे scratchies आने लगते हैं on surface U तो उन्हें निकालने के लिए उस narr collect को खतम करने के लिए इस बुरादी को निकालने के लिए हम लोग क्या करते हैं जलें जवाब देगा je 146 जवाब डेजिटा ज़्यादा स़ियागा पर चो कमे की पीन नमबर लिख करके कि वायर ब्रफ से जब हम उसके बुरादों के निकालने कुशिस करते हैं तो जो फाइल के दातों के सार्पनेस होती है वह खराब हो जाता है ठीक 146 के सी वाले इतने भी लोग हैं दीपक पांडे अर्म इडिटर ठीक है एक गेमर प्रदीव साथ बिल्कुल सही है पर चलेंगे फटा फटा पर जवाब देजिए थोड़ा तेजी से बढ़ते हैं हम लो 143 चोटे चोटे कारे जिसमें फाइलिंग या ड्रिलिंग की आ सकता होती हो उनको पकड़ने के लिए कि स्वाइस को उपयोग किया जाता है ठीक है अर्फि सुकला अनुप कुमार आधित कुमार सही अर्जुन कुमार निले सिंग ठीक है सही जवाब है कि छोटे चोटे चोटे टुकड़ों की जब बास होती है तो आप टूल मेकर वाइस का उपयोग किया जाता है नेस्टूशन पर दिलेंगे हैं कि अगला कोशचन आपके सामने है है कि स हेक्साबच के उपयोगों गुमावदार रियखाओ के साथ काटने के लिए किस लिए तो उसके लिए हमें और यंपास चाहिए बादो कि पहसे कंशिं。」 प्रोफाइल में इस तरह से कहीं पूख्टिंग इसका मतलब कि आपका जो ब्लेड वह भी फ्लेक्जिबल हो ताकि इस ट्रैप ऐसे घुम सके जैसे साफ होता है घुम जाता है ना तो इसे आपकी ब्लेड भी होनी चाहिए कैसे फ्लेक्जिबल टाइप की तो यह आपसन की आपसन सी है मतलब को ध्यान से अगर आपने पढ़ अब आपने हुए हैं और उससे भी अच्छी बात है कि उनके जवाब बिल्कुल सटीक है बढ़ीया बात है ठीक है कि शनी का उपयोग कीवे काटने के लिए कि उपयोग करते यह भी मैंने आपको पहले बताया था फटा फटा फट जवाब देजेगा आप लोग इसके पहल करते हैं और इसी के दोर हम लोग कीवे जो हमारी साफ्ट होती है साफ्ट में की लगाने के लिए जो खांचा कटा आ जाता है उसको कीवे केते हैं अग कीवे के लिए हम लोग के क्रास का टॉला यूज करते है तो लोग और ऑप्सरन भी वाला टिक कर रहे थे बिल्कुल सही क्या है ठीक है पीन फेस चिक आई होल फटा फट जवाब देजिएगा आप लोग एक सो पचास कोश्चन नमब लिखे फिर जवाब देजिए एक सो पचास एक सो पचास अखिल पांदे करें सेकेंड डियर की मैं रसन क्लास देखें जल्दी दो-तिन दिनों में हो जाया का टेंफन मत लेजिए ठीक है इसका जो आप जो लोग में पिन दिया है ना आप सने बिल्कुल सही है नीचे वाले से को फेस कहते हैं यहां वाले से को चिक कहते हैं और इसको हम लोग आई होल कहते हैं क्लियर आगे चलेंगे छेनी पर क्राउनिंग की बात कर रहा है छेनी पर छेनी की धार पर जो क्राउनिंग की जाती है मतलब जो हमारे चीजल होती है ना उसकी एज जो होती है ना चीजल की एज मतलब ऐसे हम लोग बिल्कुल सीधा नहीं रखते हैं ऐसे सीधा नहीं रखते हैं तो चीजल की जो यह होती है हम लोग ऐसे थरो गुलाई में रखते हैं क्राउनिंग करते हैं क्यों करते हैं जिसलिए हम लोग उसका हैमर का कर रहे थे हैमर को भी हम लोग मीचे फेस को सीधा नहीं रख रहे थे उसमें उस तलता दे रहे थे या क्राउनिंग कर रहे थे इससे फैदा होता है कि कि अगर बिल्कुल सीधा रहता तो चीजल का यह वाला हिस्स है ना किनारा जो है जब आप कहीं कटाई करते तो यह तूट जाता कोना तूटने का डर रहता इसलिए हम लोग क्राउनिंग कर देते हैं जिससे की कोना तूटे ना तो आप्शन देखें यहां पे कोनों की खुद करने को कैसे रोके किसकी बात कर रहा है चीजल अगर हम लेजिए आपको यह हमारे पास मेटल हो गया यहां पर हम चीजल से कटाई कर रहे हैं चीजल का जो हिस्सा है यह दातू के सरफिस रगड नहीं खाएगी अगर हम लोग इसको तो बढ़ा कर रहेंगे तो रगड नीच ठीक है 152 का अर्पिश सुकला हेमान तर्जुन पंकच अनूज अर्पिद दीपक कुनाल अनूज ठीक है सही आंसर है 152 का जिन्होंने सी एंसर जी हाए क्लेरेंस को बढ़ा करके बिल्कुल ही सही एंसर है अगला कोशन देखेंगे फटा-फट करते हैं धाथू की उस प्रोपर्टी के नाम बताए जो सांक शक और लगना मतलब क्ले च्टका उसको जोचन 85 ने दिया था बिल्कुल सरहा तो जिन्हों ने भी इसका ऑपन्डी सही किया था बिल्कुल सही है एक 153 का भी बिल्कुल साही है ईह ए विए को सब्सक्राइब हो जो आएक है सो कॉण सा पर मिजलिंग टेश liar जो बहरी मिक्रोंिटर के फ्रेम में फिट होता है कॉण सा पर हमारा क्रिंड कि बहुक्त प्रों होता है कि यह फ्रेम हो गया इस टेPS रहता पुछाबा था थो एक शवर्मकात चिन्होंने ए और दिया है ना बिल्कुल सही है कोई भी सोचने वाली बात नहीं है बिल्कुल परफिक्ट है यह weg यहां पर नुज का आर अर जून रडिया है ऐसे नोगोंने अंसर पिंधूर्स सब्सट जैंकि हो रहा है तब क्लियर देखेंगा ना ठीक है पूरा दिख रहा होगा पूछ रहा है इस माइक्रोमीटर का नाम क्या है तो यह पहले भी आ चुका है फटा फट जवाब देजिएगा एक सो पच्पन कि एक सो पच्पन ठीक है डेप्ट माइक्रोमीटर बिल्कुल परफेक्ट एंसर है जतने लोगों ने भी एक सो पच्पन का ए एंसर दिया बिल्कुल परफेक्ट और बिल्कुल सही है अगले कोशन पर चलते हैं मसीन स्पिंडल पर ड्रिल चक को कैसे पकड़ा जाता है मसीन स्पिंडल पर ड्रिल चक को जो भाई हमारी मसीन होती है वो मसीन की बात करता है जो हमारे द्रील मसीन होती है उसमें द्रील चक रगा हो रहले है तो ट्रील चठ है किसको सब्हकर एक ठीक है 156 जल्दे जल्दे जवाब देजेगा 156 सही अंसवर जिन्होंने यह वाला दिया है आरबर बाई आरबर 156 का यह यह वाले बिल्कुल सही है बिल्कुल परफेक्ट आंसवर है वाई आरबर हम दोग डिल चक को डिल मसीन में आरबर पर पकड़ते हैं ठीक है अगला कोश्चन है कौस्ट डिलिंग मसीन में इस पिंडल हेट को कॉलम के पास आरब दूर करा जाता है ठीक है कौस्ट डिलिंग मसीन है जिसमें नो क्या कर सकते हैं इस पिंडल हेट को कॉलम के दूर जो हमारा कॉलम या पिलर होता इस टाइप से और इस पर हमारा क्या लगा विसमें दीन बगकड़ कर सकते हैं इसे इसे पीलर अपर निचे भी कर सकते हैं यह जो मशीन होती है चुकि इसमें चेंट सीजैने को मचिने के नाम से जाता है तो जिन्होंने 107 का स्यांट छोन सही है जैसे कि था ठीक है अगला कोश्चन है किस स्कूर्ट में क्रेश्ट रूट को राउंड किया जाता है फटा फटा फट जवाब दीजिए 158 155 का जल्ली जल्ली ठीक है बढ़ियां सही जवाब आ रहा है आप लोगा है होता है यहां पर आपको एंगल भी बता दिया है इस चीश को भी थोड़ा सा नोट कर लेजिए अगला कोश्चन आपके सामने दीख रहा होगा फिगर पूछ रहा है कि इस टैप रिंज का नाम क्या है टैप मतलब जो आंत्रिक चूड़ी काटता है और उसको चलाने के लिए यह रिंज यूज किया जाता है इसी में टैप को लगा करके घुमाते हैं यह कहूं सा रिंज है तो यह रिंज पूरे एक भाग में सॉलिड बना हुआ है तो आपसान आप लोग दीजिए स्वरी एंस कि भिनित यहां डाटा खत्म हो गया सर इसका मतलब महरासन चलना है अप也可以 मैने पहले ही बताया था महरासन के मतलब है कि डाटा खतम हो जाए और आपकी भी इनर्जी खतम हो जाए तम माना जाए कि हां मेरा पन चली है नरिंदर आप एक बार अपना कमेंट कर दीजिए आप क्या पूशना चाह रहे हो अपना करने का सुत्र क्या है यह तो हमने पहले भी पढ़ लिया था टैप इन्टु डेप मतलब गहराई और देख रहे हैं यहां पे पहला ही ओपन दिख रहा है यह जिसे लोग टैप साइज की नाम से भी जानते हैं माइनस टु इन्टु डी गहराई तो आपसन ए सही रहेगा एक सुसाट के ताथ जितनों लोग एग वाला टीक कर रहे थे ना वह बिल्कुल सही था एक सुसाट का यह बिल्कुल सही अगले कोशन पर चलेंगे ठीक है 161 कौन सी गतीविदे डिलिंग करते समय डिल बीट के अतिधी घिसना और आवाज करने के कारण बनता है जल्दी से जवाब दिजेगा आप लोग फिर आगे बढ़ा जाए ठीक है आतिधी घिसना और आवाज आने का कारण पूछ रहा है यहाँ पे अतिधी घिसना और आवाज आने के कारण ठीक है आप्सन नमबर जो बी यह है जिनोंने भी टिक किया 161 का आपसन बी वह बिल्कुल सही है 161 का option B अगले question पर चलेंगे देखिए अगला वला जो आ गया फिर आपका किसे related है तो reading निकालना है हमें थोड़ा से इसको देख लेंगे बाकिया आप लोग comment करके बताएं अंतर क्या सही होगा तो दखनमुट solve भी कर लेते हैं इंच ग्रेजचन के साथ UVरNi alt की रीडिंग क्या रहें कि इंच वाला है आई पर कुण सा है इंच ओला थी होगा आपको मालूं है मिट्रिक की जब बात आती है तो यहां पर इंच वाला पूछा भी है तो देखिए यहां पर पढ़ने कुछिस करेंगे थोड़ा था ठीक है चार पांच छे साथ यहां ही इस वाले पहना यहां पर दो है इसका मतले हमारा इसके पहले क्या एक इंच रहा होगा तभी तो एक के बाद दो इंच आ गया फिर यहां पर तीन इंच आ गया तो एक इंच यहां पर होगा एक इंच के बाद दिखा जाए तो यहां पर चालीस यहां पर क्या है पचास अगर इसको दिखा जा लेंगे टो एक इन्च प्लस या प्लस तो इस उली लाइन क्या होगी टो वह प्लस यापी ऑो is हो जाएगा जो चार पांच में इसकेल हो गया प्लस कि वर्णियर के कौंसा भाग मिल रहा तो देखिए यहां पर दस वाला है और इससे एक पहले वाला एक कहरा है कि मिल रहा है मतलब नवा भाग मिल रहा है क्यों सा भाग नवा भाग इंटू 0.001 इंच लिस्ट काउंट हम इंच वाला लेंगे क्योंकि इंच में बोला है गुड़ा कर लेते हैं एक दसमलो चार पांच प्लस दसमलो जीरो जीरो नौ ठीक है हम लोग क्या करेंगे अब इंदोनों को जोड़ द लग जाएगा उसके लिए आप प्लेलिस्ट में जाकर की वीडियो देख लिए ठीक है यहां पर क्या आ गया आउसन भी वाला ना 162 162 का भी जिन लोगों ने टिक किया था बिल्कुल पर्फेक्ट और सही है सुनील जला मुद्दीन कि दीपक पांडे हमन परिक अर्जुन कुमार ठीक है अगले कुश्चन पर चलेंगे थोड़ा सा इस पीडियां बढ़ाते हैं हम लोग कंबिनेशन स्टेट में की जबाग का उप्योंग 90 डिग्री और 45 डिग्री के लिए किया जाता है देखिए भी कुश्चन पहले आ गय कि लिए ना बिद्क्रों सही हे में कि प्रसें पर ड्रैंगे कि एंगल इसकी डिए बड़ा गया होता है उसी को रिप्सति बोलते हैं कि यह रिप कि लगा या लगा जाता है विक्रिती को रुखने के लिए उसको बिल्कुल सिदा रखें ताकि उसमें कुछ टेडा पन विक्रिती ना है जो लोग ऑफ्चन वी दे रहे थी इस तो आपको बताया था मतलब डबल लेबल हो गया डबल लेबल और गुरूप साइड में एक ही गुरूप कटा हुआ है तो सिंगल गूरूप अप्षन देख लिए यहां थोड़ा चोटा कर देता हूं फिकर बड़ा है इसलिए हां पूरा नहीं दिख रहा होगा आप अपके अप देखे डबल लेबल और सिंगल गूरूप सब्सक्राइब कर रहेंगे ना पहले भी बास हुए थी मैरासन मतलब मैरासन ऐसे नहीं कि आए 40-50 कुस्टन करा दिया कह रहे है मैरासन हो गया मैरासन हो गया ठीक है मैरासन के मिनत करनी पड़ती है आरो आज होगी हम लोगा ठीक कि आप लोग 200 भी complete करेंगे 165 का सी जिनोंने किया बिल्कुल सही है 166 नमबर कर कोश्चन आपके सामने हैं तो यह वह सकता है कितना कार्बन कंटेंट को फोर्ज हो सकता है मतलब कितना कार्मन कार्बन रहेगी तो इसको फोर्ज किया जा सकता है ठीक है कितना कार्बन कंटेंट फोर्ज हो सकता है तो एक दस्मलों साथ परसेंट तक के मतलब कार्बन कंटेंट को फोर्जिंग किया जा सकता है कि इसमें इस टील में तो 166 कब भी जितनी लोगों ने आंसर दिया था वह बिल्कुल सही है कि अगले कोश्चन पर चाहिए एक 127 का जल्ली जल्ली आंसर देजिएगा मैं कोश्चन पर देता हूं आप पोगी सामने इस पड़िये कि कास्ट आरेन में डिलिंग के लिए किस कटिंग फ्रूट को प्यों किया जासा है कि कास्ट आरेन में जब हम लोगों डिल करते हैं ना तो का स्टारन क्या होता है बिटल मेट्रियल होता है डिल करते हैं चोटे-चोटे टुकड़े में तूटके आराम से बहार निकल जाता है कोई भी उसकी लंबी चिप्स नहीं बनती है इसलिए इसमें किसी वह ऐसे कुलेंट की जरुवत नहीं पड़ती है नार्मल हवा के चोटा करता हुए आप है फिर देखते हैं हम लोग ठीक है पटापट देखिए 168 168 का आंसर बताईएगा आप लोग अर्जुन जय सुमेश बिनोध राजो गुप्ताव संजय दीवेदी दीपक पांडे ठीक है आप लोग बराबर सुरू से लगे हुए है रादे सयाम कु पांया साम लिख किया जा सकते है रेडियल आरमों को फी 303 ग्रीपे गुमा सकते हैं पर पूछा था कि यह क्या है हो है इसको पूछ नहीं इस पिंडल हेड।। और दी है हमारा क्या स्पिंडल क्या दू पिल्कूल सई आपuing सोंकार उर्मा का सई आईप है केरीयानन है वि 170 थोड़ा सब्सक्राइब करने के लिए आठीम का चैन करें ठीक है इसको आपके सॉल्ट कर लिए तो न निकालेंगे तो क्या हो जागा यह इधर चलाएगा वी इंटू 1000 अपान पाई डी वी की वैल्यू क्या है तो देखिए वी की वैल्यू जी है 30 मीटर पसी मिनिट देख रहा होगा आप लोगों को तो 30 इंटू 1000 अपान पाई कमांद 3.14 होता है इंटू डी ब्यास कितना देखिए दिया होगा कहीं पर यह देखिए 24 में ब्यास है 24 अब सॉल कर लिजिए 6 चोग को 24 6 35 4 से जाएगा यह 25 25 एक हजार 1250 1250 बटे 3.14 देखिए कि किसे लोग बगा जाएगा इससे भाग जाएगा तब 3.14 और 3.14 है ठीक है लगवग आपका ना इसको भाग दे लेजिए यहां पर तो 3085 के करीब आएगा 3085 के करीब आएगा तो उसके करीब में क्या 4 सू रहे था आपक्संट सी आप का सही होजाएगा चार से इसको भाग देखे आप लोग देख लीजिएगा ठीक है तो जिन्होंने आउक्षन C वाला टिक किया था वह बिल्कुल सही था अगला कुशन देखेंगे छेद में रिवेट डालने के बाद छेद में रिवेट को डालने के बाद यह फूफा जी का अंसर फिर दुबारा बिल्कुल सही रहा एक से उनद्तर का C प्लेटों को निकट लाने के लिए किसका उप्योग किया जाता है इसको छेद में रिवेट को डालने के बाद दो प्लेट है एक प्लेट यहीं हो गई एक प्लेट eh हो गए जो यहां पे एम लोग रिवेट को अँदर डाल लेते हैं तो इन दोनों प्लेटों को नज्दीक लाने के लिए तो उसके लिए हम लोग क्या उज़ करते है तो उसके लिए उज़ करते से डोनों plate को नजदी को लागा जाता है Drift की मदश से डोने mat के hole एक कीजम मिला जाता है Dolly का काम होता है Revet के hate को support प्रदान करना cocking tools का काम होता है रिवेट के हेट को प्लेट से मिलाना या प्लेट के किनारे को प्लेट से मिलाना ठीक है clear तो जिन्होंने सी और समदिया था बिल्कुल सही है ठोड़ा सतीजी से चलेंगे यहाँ पे मैंने ज़न्द जल्द आपको सारी चीज़े बता बेदी बेन्ट इसनेप का जो प्योग हो डेटा खतम हो गया कुछ लोग रहा है खाना खाने चले गए कुछ लोग सोने चले गए बैटरी डिश्यार्ज होगी लोगों की बिल्कुल सही वो लोग चले बाद में देख लेंगे फुपा जी का दुबारा शांधार जवाब रहा है यार इनने ने तो कमाल कर दिया है ठीक ऊपर वाले को हम लोग कहते है अपार ब्लेट नीचे वाले को हम लोग कहेंगे लोवर ब्लेट और इसी को पूछा भी है तो 172 का एश्यार जल्द ल जल्य देजीएगा अगला कुशन आपके सामने है इस सीट मेटल आउपरेशन का नाम बताइए यह क्या किया जा रहा है देखिए यहां पर सीट मेटल है इन जॉइंट को इसके दोरा इस टूल के दोरा दबाया जा रहा है जॉइंट को लाग किया जा रहा है तो इसको ग्रूविंग केते हैं और लोग दे रहे ते लिगुद हे वह बिल्गल perfect है है अगला के सबिकित नाम बता है कि का जिसते परस ट्रेंड होती है जोड़े जोड़े बताईए जिस पर द्रेंड कि परस ट्रेंड होती है रहा है एक 184 का डूट यह वाले सफन बिल्गिन घक ता उनका बिल्कुल सही है बाकि जिन्हें ने गलत एंसर दिया था उसको सुदार लिजिए ध्यान दखिए अगला कोस्टन देखिए थोड़ा सा यह निम्रेकल भी आ जा रहा है कि 2000 एमियाम की लंबाई है पचास-पांस एमियम की चौड़ाई है लंबाई चौड़ाई दिया मुटाई कहीं है उचाही कहीं कहीं लगभई कहीं बात है और यहां पर दिया साथ अफलो आठ पांच ग्राम प्रतिस सेमी क्यूब होना चाहिए कि यहां पर चला जाए इसका ठीक है कि घनत तो वाले इस टील प्लेट की वनज करा है यहां पर वनज नहीं रहेगा वजन रहेगा वजन की गड़ना करना है हमें ठीक है तो इसके लिए हमारे पास खालूला है रो इसको आए हमें घनत तो दिया रखा है हमें अगर आयतन मिल जाता तो हमें दरब्यमान पता चल जाता आयतन कैसे मिलेगा तो आपको मालूम है आयतन ब्रावार होता है लंबाई गुडे चवडाई गुडे उचाई हमें यहां दिया भी है कि 2000 mm लंबाई पांस इम्हा लेकि एंसवर देखिए यह kg में है और वहां पर घनत हुआ सेंटीमीटर में अगर हुआ सेंटीमीटर में तो इसको भी हमें सेंटीमीटर में चेंज करके तब आयतन निकालना पड़ेगा जैसे 2000 mm है इन्टू 500 है इन्टू 400 है इन्टू 400 है है यह उचाई कही है या मुटाई कही है एक इता है अब इसको किया बदलना पड़े गा सब दस्मणी बदलने के लिए संब बदल जाएगा लेकित 10 से बाग जाएगा 200 हो जाएगा दस से बाग जाएगा पचास हो जाएगा और यह 10 दसमरों अन्य था है सब्सक्री हो जाएगा यह होगे हमारे सब क्राइब ओसकी सफ लूंट्व को 29 5 ul सुना चालीज है कि दो तो चोग को आट तो पचे चालीज चार अजार आएगा क्या आयतन सेंटीमीटर क्यूब अब इसको यहां पर रख करके मैंसर निकाल लेंगे हमें निकालना है दर बिमान तो लो इंटू वी रू का मैंन कितना साथ दस्मलोग आठ पांच है इंटू चार अजार कि यह ग्राम प्रती से मीत है जो आएंसर आएगा हमारा ग्राम में आएगा यहां पर देखे गुडा कर लेते हैं दो जीरो गाया तो यहां साथा सो पचासी हो जाएगा इंटू चालीस हो यह आगया किसमें ग्राम में किसमें आगया ग्राम में हमें इसको बदलना पढ़ेगा किसमें किलो ग्राम में क्योंकि सारे आप्शन हमारे केजी में हैं तो आपको मालूम है किलो में बदलने के लिए एक हजार से भाग दें कि किलो ग्राम में बदल जाएगा देखिए एक वह अगला जंग और घरसर के लिए कौन से सीट अत्य थिक प्रतिर होधी है जंग और घरसर के लिए कौन से सीट जात्व थिक प्रतर होधी है बात कर रहा है जो जल्दी घिसता नहीं है मतलब कि जल्दी जंग नहीं लगता है तो वह क्या होता है आपका तो आप देखते हैं आपके जो तारोगर बना जाते हो वह अलमुनियम की बना जाते है ना 176 तो एलमुनियम पे आपका जंग लगता है नहीं लगता है इसका मतलब जो एलमुनियम की सीठों की यह जंग की जादा भी रोधी होती है तो जो सी वाला आप्टन है वह बिल्कुल परफेक्ट है चलिए आगे चलते हैं जो लोग सी के जवाब दिये थे ना बिल्कुल सही ह है 116 का सी उमेश कुमार ने भी दिया था संकर औरमा ने भी दिया था राहुल चोदरी ने भी दिया था ठीक है लगिए तो फार्मुला है बिल्कुल आसान था कि नियमित भूज के फ्लैट से फ्लैट तक की साइज की गढ़ना करने का सुट्र क्या है जल्दी ज़ली जवा सब्सक्राइब दिया साना यह बिल्कुल सही है सी वाला ठीक है कि अगले पर चलें है कि हीट मिटल वर्क में स्टेक का क्या उपए हो गया है सीट मिटल वर्क में हमनों के स्टेक किसले यूज करते हैं तो सीट पे जब कोई आकरती की रूप में बदलना होता है जब काम करत करते हैं तो नीचे इस्टीक लगाते हैं फिर उस पर चोट करते हैं तो इस्टीक क्या करता हूँ सीट मिटल को सपोर्ट प्रदार करता है तो आसन देखिए यहां पर जो लोग के 178 का भी कर रहे हैं से ना रोहन लच्मन उमेश मनीश राजू संकर एक प्रजापती संकर वर् कि इस संसा मागरी क्या है इसे उल्äre की संबागरी मैटेश स्टीक है विस्ट हमारा होता है तक बदा कि अदर को कैतें लोग कुछ और ब disparate में नहीं अंपर दोकाना चिहां और वांगते हैं टिक है टिक सभषान आम ज्याननी आ रह रहा है राहा लागा बोलते हैं तो धुकान कि आरगा को झासे पेखों सब्सक्राइब और को इसे सोल्डर करते हैं वelf इस अग्दम मसेन बोला जाता है तो यह चीज़ है जो और इंग और बोलते हैं हां यह बिसे हैं तो यहां क्या ही होटा है प्योर मेठल गाहीं हो आण यसे फिल्द करके बढ़ता है बंद करते हैं ना कफिल्ट हो रहा आप लोग की भी संक्या कम होती जार देखिए 249 पर आगए बहुत सही इस टील की सोल्डरिंग के लिए किस प्लक्स का उप्यों किया जाता है इस टील की सोल्डरिंग की बात कर रहा है आपे जवाब देजेगा एक सवस्थी नंबर एक सब्सक्रां देखिए यह वाला जितने लोग कह रहा है न वाला अमोनियम क्लॉराइड यह बिलकुल चाही है इस टील की तोल्डरिंग के लिए ठीक है अमोनियम क्लॉराइड जबकि यह जह स़स्थी हैं जो जीन क्लॉराइड है हम लोग इसको इस कौई पर नाम से जानते कि अगले कोशन पर चलते हैं कि ग्रूवर का उद्द्ध से क्या है कि मैंने पहले ही पता पट बताईए आप लोग ग्लोबल अब्दूलकरीम अमर्दीप राजीव सुनिल सही आंतर आप लोगा बिल्कुल परफेक्ट कि जो है आपको सीम को क्लोज करना और लाक करना जो जो उपयोग की जैने वाली समागरी क्या है जो रिवीट होती है हमारी वह किस मेट्रियल का बनाया जाता है जल्ली जली जली जवाब दीजिए रिवीट सही जवाबार आ रहा है दीपक पांडे हिमन प्रतिक राजु गुपता ठीक है जिन्होंने भी यह दिया ना माइल दिश्टी लोला आफ पंडी बिल्कुल सही है 182 का अगले कोस्टिन पर चलेंगे थोड़ी सी स्पीड हम जो इंक्रीज करेंगे आपे ताकि जल्ली जली को आप तो सक है यह घडर का इसको जो हम लोग बॉड्र और संते हैं बटी या सां फंक यह जो नीचे ऋ अधिस्सा होता है इसको ऑलना प्लге भोलते है जिए पूछा है कि कह Border i Must भी वला अपकर और यह जोटा है जी बद्दार यह एक रिविट का दयामेटर होता है जोगता हुँआ है जो द्यामेटर होता है कि शीरीविट की साइज भी लिए जाती है इस बात को भी ध्यान रखियेगा अगली कुश्चन पे चलते हैं Q2 कि ठीक है कि एक उने राइस और सुमन्त यादव कोई करें सर हम दुनों का नाम नहीं पड़िए यह घा तो आपका भी नाम हो गया ना राइस और सुमन्त यादव ठीक है नाम क्या है जब हम लोग सोल्डिक करने जाते तो वहां पर पर फैल जाता है तो उसको बोलते क्या है तो उसको बोला जाता है पहले आप आप जया ले ठीक है 184 का गडी फटाफ़त आरा है जो कि बहुत परफेक्ट आरे यह आंसर बिल्कुल सही भी एक सो सब्सक्राइब करेंगे और याद रखेंगे अगला पोस्टन ने सपोंड करने यह अग्रौट करने के लिए इसके लिए फजी खुश्चर पर्चस करने तो उसके लिए टूल यूज पर जिसमें ऐसे आग्रती बनी हुझी और इस टूल को मिक डॉली की नाम से जानते किसके नाम नौली की नाम पर तो 186 का यह वाला काफी लोग का इंतर आ गया रोसन कुमार खार रहें तर मैं तो खा लिया खाते-खाते पड़ाई भी कर रहा हूं लगा मुझे भी कलते ही करना पड़ेगा कि किसी दूसरी क्लास देखे में चला जाएंगा ठीक है अगले क्रेशन पर चलत यहां पर आपको दिखाने होगा आपर क्या सही रहेगा और सी इन्होंने बिल्कुल सही है अगला कोश्चन 188 पर फटाग दे चलते हैं और देखते हैं इसमें क्या क्या रहा है सीट मिटल में की सुपक्रण को पी होगा एक बड़ी प्यास का सरक्ल यह तो बहुत ही मज़ेदार कोश्चन है यार 188 पर फटाफट आप लोग कमेंट कीजिए इसका मैं अंसर आप लोग से जानना चाहूंगा बिल्कुल देख सूमन सूरज अब्दूल मोहीत एक प्रजापती ठीक है रही जवाब दिया आप लोगोने प्रैमल के साथ इतने लोग बने विए थे बिल्कुल परफेक्ट अंसर पह्ता ने वे ये स्पाथ ने क्या है है सिर्ट करते समय सीट धातू के नीचे की तरफ बर क्यों बन जाता है जान Sc хороший करते चो सेरिंग मंसीन की दोरा मात्तों को खाते हैं तो नीचे तरफ क्या हूं रीजन होता अ जवाब देजेगा आप लोग एक सनवासी संजय सर्मा गजब स्टिवानी मौर्या उसके नीचे फिर संजय सर्मा का जवाब बार बार आ रहा है एक सवठाची का भी बहुत सही मतलब नाम लेने के साथा से जवाब भी दे रहे हैं ठीक है इहाँ पर देखे क्या होता है जब बता है चाना उसका तो बनता रेग लेधीन जादा होता है अब हम लोग आगे चलीखेंगे को ने के सीरींग मसी नपी गया तो भी कह रहा ह Запें जो उपर औले ब्लेड है जो अले कि में ब्र्लेडद के जादा होता ही तो आbon पूचा था कि इस पाट को क्या करते कि एक है अपर ब्लेड ब्लेड बेस लीवर और यह जो है चोटा कर दो है अप कुझ कि नहीं रहा हुगा निचे वाल्ट अपन ठीक है, अब दिखेगा, तो यहाँ पर क्या है, आप्शन भी वाला सही होगा, क्लैंप, 190 का भी जो लोग दे रहे थे, बिल्कुल सही आंसर है, 190 पर चलते हैं, सीट में ग्रूवर को प्योग है, यह तो पहले भी हो रखा है, ठीक है, 190 का, हाँ, सही आंसर है, बिल्कुल सही, बैस सीम को क्लोज करना न, पहले भी आया सब ग्रूवर वाला, तो होई सी वाला सही हो जाएगा, सी वाला बिल्कुल परफेक्ट है, आगे चलेंगे, अगला के लिए, कॉंसर रिवेट यूज करते है, तो हलकी सेमली की जब भी बात आती है, पहले आप लोग जो आप देलेजी, 192, ठीक है, हाँ, दखिए, इंप्लोईबिल्टी, इसकी लिए आप की हिंदी, इंग्रिज दोनों लेंग्वेज में आएगी, ठीक है, रोसन जी, ठीक सबसे अधी की जोनवाली हमारी रिवेट होती है, और इसे मजबूद जोड़ बनता है, पायन है डॉला भारी सनात्मक कार्विव में यूज किया जाता है, ठीक, सब का मैंने बता दिया, जो लोग इसमें D सही किये तो बिल्कुल सही है, अगला रिवेट के हेट के दूसरे होता है, जब इसको हम हेट के रूप में परिवर्स्तित करते हैं, तो कौन से टूल के द्वारा करते हैं, जवाब देजिएगा आप लोग 193, हाँ, ठीक है, हाँ, सही है, मैसमा लोग सही जवाब देजिए, आलो, कुमात प्रदान, ठीक है, रोसन सिंह राजपूत, सुमन म आधक रही होगा, रिवीट स्नप, हेट बनाने के लिए, रिवीट स्नॉट, डिप्ट जो हता, दोनौं होल लोग को Χीँ से कंवानो के लिए, डॉली को सपोर्ट ब्रदान करने के लिए, रिवीट सेट, प्लेटों को नजडीक लाने के लिए, अगले कुशन पे कलते हैं, अगला कुस्ता ने आपको फिगर में दीख रहा है पूछ रहा है इसमें नॉच के है नॉच के मतलब कोई भी टुक्रा नॉच करके निकाल देना मतलब काट करके नॉच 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 करके सी इस तरह से बॉक्स सेयार हो जाएगा लेकिन जब चारो कुनों खळाकर निकाल दिया जाता इसी को नौच बोलते हैं जो काट के निकालेंगे इसकी आकरती कैसे होगी तो इसका मतलब उस नौच को क्या बोलेंगे सब्सक्राइब करने के लिए किस प्रकार के मैलेट को प्योग किया जाता है कि पैनल बिटिंग को हॉलो करने की बात कर रहा है फूखला के लिए जो आप देगे कि आप लोगो 25 जड़ी जल्दी के जल्दी से जल्दी जल्दी आगे बठते ववन 95 ठीक है बोसिंग मैलेट बोसिंग मैलेट जो लोग अब बता रहे हैं न इस प्रकूछ होता है बॉसिंग मैलेट आपन डी जो है बिल्कुल सही है 195 का ठीक है कि सुमन मुंडल सही चंदन कुषवा संजर सर्मा सही जवाब है आप लोगा नेक्स फूशन पर चलते हैं थां बजल आपीन अब ही अचलते की प्लानिंग नहीं आप में प्रक्षा सेέςगा ही है noon अधाओब सांटिनि आप याँ पे कैम न्यावरा नीच्वाथे पर लिए यहां प्लेट का यहां तक यहां से लेकरकर यां तक है ज вперग ऑ्ल्रत flew mettre यहां से लेकर के यहां तक है तो आप कह सकते कि जो प्लेट में होल किया वह सेंटर में नहीं है तो आप से लोग टिक कर रहे था अगला कुशन आपके सामने हैं एक पच्छ के साथ सरकल के चांप को बनाने के लिए सरकल चांप बनाने के लिए ठीक है अब आपको पता होना चीह था जो सचो सरकल टाइक में दिखता है। आपको मालूंगा चंध्रमा हाफ मून हाफ मून स्टेक होता है अर्द चंध्रमा के समान कौन सा इश्टेक होता है जो आसन स्टेक पर आसे और्ध बृत्तकार हम लोगा करती बना सकते हैं ठीक है तो जो लोग एक सेख शीट मेटल वर्क में इस साहेग टूल का नाम क्या है यह जो है इसका पूछ रहा तो इसको हम लोग क्या गए तो राउंड बार्टर मिस्टेक आपसन जो डी है आपका राउंड बार्टर मिस्टेक वही सही होगा एक सोन ठानवे का डी का लोग कुमार प्रधाम सिवेंद्र ठीक है जिन्होंने पर टी एंसर दिया ना वो बिल्कुल परफेक्ट है जिन्होंने डी के अलावा कोई और एंसर टिक किया थो लोग इतने एंसर को करेट कर लेंगे हाँ पर अगला कोशन देखे यह सीट मिटल मिस ज्वेंद्र एक प्रधापती आधित्य सही जवाब आ आप लोग का कवंस आपका जो डी वर आउसन दे रहे हैं डबल ग्रूप जोई यहां पे देख रहे हैं न एक प्लेट इधर को एक प्लेट इधर ते आपके तीसर प्लेट को इसके उपर लगा करके ने जोड़ दिया अधिक्तम कटेंग चपता क्या है मतला हिसहो के दो आधिकतम कितनी मौती सिट को काट सकते हैं तो इस नीग की दोरहा जिक्तम एक दस्मलोग दो में मोटाई की शीट को काटा जा सकता है ऑप्सन ये वाले जो लोग सोच रहे थे अपने मन में वह बिल्कुल सही है कौन सा ऑप्सन ये वाला विसाल कुनाल हरी ओम ठीक है दो सो का एवाला ठीक है अगले कोशन पर चलेंगे अभी मैंने इसको पीछे बता या ता वहीं फीर आगया ऑफिव साय अभी तो मैंने पीछे घिल को पर करने करके चंद्रमा जैसे M अगले question पर चलेंगे अगला देखिए रिवेट को अंतिमाकार देने के लिए किस रिवेटिंग टूल को प्योंग किया जाता है 202 का जवाब देजएगा 202 सही सूरज भीमल सिवानी कुनाल संजय उमेश रंजन अमर्देप चंदन कुस्वा सही एंसर है आप लोगा कि अंतिमाकार देने के लिए हमने पहले भी बात कहा था रिवेटि स्नेफ होता है जो रिवेट के टेल को हेड में परिवर्तित करता है त जो लोग सोच रहे थे हैं वो बिल्कुल सही सोच रहे है ते हैं कि आदित्यकुमार जी इंप्लॉबिल्टी सील का भी लाइब क्लास आएगा जैसे खतम हो जाता है दो-तिन दिनों में उसकी भी लाइब क्लास आएगे ठीक है त्रिया गयल का बिल्कुल सही आंसर है अफसेख है अब्दुलकरीम है अधित्यकुमार है सुनी लो अफसेल है ठीक है दोस्तों चार पहले हैं अधी वेटिंग में प्लूड्टाइट ज्वाइट ज्वाइट जैसे लिक जूएंड जाहां से लिक ना हो लिक फूड्ट को सही रहाएगा ठीक है बागी इसने पर सब हमारी पहले बात हो चुकी है तो 204 का जितने लोगों ने भी आंस्वर सी सही किया था हो बिलकुल सही था भुपेस कुमार कह रहे है लोको पाइलट के लिए यही है अगर आप फिटर से हैं तो आपको यही सब चीज़े पढ़ने के जुरूते कुछ लग से नहीं पढ़ना है इस टाइप की चीज़े आप पढ़ने जी अच्छे से यही स 205 सही है जिन्हों ने भी लिवर सिर ओला 205 को भी ऑप्शन दिया ना बिलकुल सही है ठीक है कौन से अंसारी है जमालोदीन अंसारी यह सुरू सिपसाथ में बने विए हैं और इनका एंसर भी काफी सठीक रह रहा है बाकि सीवेंदर है ग्लोबल एट एक की नाम से भी कोई यह ठीक है जवाब कोई बात नहीं आगे चलते हैं कि क्या करा है विच स्टेक की यूज़ बार मेकिंग सार्प बेंड पिछ्ड मोड या सार्प बेंड के लिए कौन सा इस्टेक यूज़ करते हैं 206 नंबर जल्दी जल्दी दवाब देजिएगा 206 सार्प बेंड के लिए हैचेट इस्टेक और संबी जो है इसमें जो स्टेक होता है ना वह कुछ इस टाइप से बना होता है उसका उपरे हिसाय से चाकू के धार की समान दाता है ति यह होता है हमारा के हैचेट स्टेक इस पर प्लेट को रख करके सीज़े इस पर 90 डेगरी से मोड लेते हैं सार्प बेंड के लिए हैचेट इस टेक यूज़ करते हैं तो जो रोग आपन भी दे रहे थे हैं वह बिल्कुल परफेक्ट है अगला कोशन देखेंगे लिए है जी यह पूछ रहा है यह कौन सा इस टेक है ठीक है तो यह जो होता है संककौ आकार आउकर्ति टाइप क age बना हुआ है तो किसी भी आकर्ति को कीप होगारा बनाना हो और किसी सीट मेडल को कीप के रूप में प्रिएफित करना हो तो हम वोग इसका यूज़ कर indo ठीक है अगला टीन की चादर की सोल्ड दिंग के लिए यहां पर पुछ रहा है आप लोग कमेंट करके बताइएगा 208 कि 208 का या आंसर आ रहा है 1666 बिल्कुल और राइट जो लोग बता रहे हैं 208 का वह बिल्कुल सही है ege ने तीन के लिए हो गया ना टीक है या पी तल के ली हो गया तो इन सब के लिए हो था है हमारा क्या ताभा हो गया उनके लिए मां तो जीन क्लुकिलुराईड़्ा यूज करते हैं थे कैश movement किस फ्रकार कें तो आप जॉठ में कीatta कर misin को प्यों क्याँब दिख रहा है इसका मतलब सही है इसका मतलब कोश्चन कथम होने वाला जल्द है दोस्तों नहों कमेंट कीजिएगा आप लोग ठीक है डबल गुरूब डॉला जिन्होंने टी वाला अंसर बताया ना उज्वला इस्टडी ठीक है ऑप्सटन डी जो है डबल गुरूब है और फिर्ट उसकी बनाने के लिए यहां पर है C वाल ठीक है option C, C जितने लोग नों किया था बिलकुल सही है, अधित्य कहरें सर गुड़ नैट, भही इतना जिल्लिस हो जाओ गया, अभी तो कोशन बचा हुआ, 40 कोशन आ रहे हैं, थोड़ी देर आ और, थोड़ी सा आ और हिमत रखिए, ठीक है, 40 कोशन आ रहे हैं, उसको भी हम लोग खतन कर लेते हैं, ठीक है, 210 का काफी लोग कमेंट आ गया, 211 वाला बताईए आप लोग, 211 एक से रूप में चिनिक शेद का उद्ध से क्या है, कि जैसे यह कोई भी हमारा सीक मेटल है तो यहां बीच में ऐसे छेद कर देते हैं, इस टाइप से हलका सा गोल शेद बनाते हैं, क्यूं करते हैं देखिए इस टाइप से अमने इसको मोड नहीं कोसिज कर रहे हैं, यहां पर एक नीचे को मोड दिया गया एक उपर को मोड दिया गया तो अगर माल जी कोई हमारे पास नॉर्मल ऐसे होगी, सीट मिटल, ऐसे, यहां पर राउंड कटिंग नहीं करेंगे ना, एक हिस्सा ऐस अठीक से ऊपर मोडएंगे, साइड में नीचे मोडएंगे, तो यहां राउंड कुछ जो लोग 211 का, कुछ लोगों ने जो दिया हुआ है तो वह बिल्कुल सही और परफेक्ट है, ठीक है, तो 212 नमबर आपके सामने है, जल्ली जली जली जवाब देजीएगा, 212, जो श सांब गठाथ है किनude अब पोषए हैं और में है गए फिन दर से यह व्याइट को में सबकेर कि यह वि few extra करूँ नियुक में अग्रेट को मृ में रिवेट है था का अन फंदर लेस अग्राहि आ नहीं किया गया था प्लेटों को नजदीक लाने के लिए इसका मुझला प्लेटे ही हमारे जब सब्सक्राइब जूड़ी थी तो रिविटिंग जहां से सही होगी ठीक है तो यहां पर क्या होगा आपका प्लेटों का अंग सी जुड़ा ऑसन सी ठीक है यहां पर बहुत बढ़िया है यह वाला ऑप्सन बिल्कुल गरता है आलोग प्रदान जी तो करेक्ट कीजिए सी सही होगा प्लेट जो अगलत तरीके से जुड़ी हुई है ठीक है खला क्रशचन है साइड प्लेट की रूड़ी मतला इस बूठक है किछी भी क्या में प्लेट प्लेटन को मुँआ हो नहीं अपसमें जोड है ना तो यहां ध्यान रहा रखो दो कि इतना अंदर रूड गा इस से पहले जवाब दे लेजी आप लोग बिल्कुल सही है जब कि कई बार आपके विपी आर भेंडल है इस टाइप की एक्जामों में 1.5 इंटु डी को सही माना गया है पर आपके निम्मी में 2 इंटु डाया प्रिविट है आप लोग इसी को ध्यान रखेंगे और इसी को सही करे पर बलेड इंट पर आ गये है चैनल नहीं अलनी इसको पूछ रहा है मतला किसको अपर ब्लेट वाले को पूछ रहे तो अफन यह आ पर दे आपके दी जो लोग दे रहे थे अपर ब्लेड बिल्कुल सही है यह और लोग पहले भी कई बार देख चुके है है लेसी प्रूश ठीक है मैं भी यही चाह रहा हूं अब जल्दी जल्दी करते हैं एक बार फीर से चलिए सीट मिटल वर्क में इस टीक का कार्य क्या है ज़कि इस टीक क्या काम करता है यह भी कुछ से पहले आ चुका है जल्दी ज़वाब देजिए एक पजापती अब सेक सीलू ठीक है जो पर दिखा रहा है रिवीटिंग में यह दिखा रहा है कुक परण है जो कि क्या कर रहा है यह काम कर रहा है रिवीट के हेट को प्लेट से मिला रहा है और प्लेट किनारे को प्लेट से मिला रहा है आगे की यह पतली है तो इसको हम लोग बोलते है कॉकिल टूल क्या बोलते ह के लिए फुलिंग तब होता जब कोई हमारा टूल होता उसके चवड़ाई इस प्लेट की चवड़ाई की ऐसे मुटाई की बराबर होता इस टाइप से इसकी चवड़ाई पुरा इसके बराबर रहती तो यह लीक प्रूब जॉइंट बनाने के लिए या फ्लूटेट इसका भी कोश्चन आए तो अभी यह दिख रहा है आपको इसकी पतली है तो यह हमारा क्या है कोउकिंग टूल है जब इस ट्लेट के चवड़ाई के बराबर हो जाते तो फुल्ड हो जाता है अगला कोश्चन है इस डिविटिंग में क्या दोस्त है जाब देजाएं आप 215 को केंघ कि एधर वाली है तो पूरा कम्प्लीट है कि यहां इतना च्छोटा से रिवीट बनीया च्छोटा रीविट toward dü DNS कूं मतलब उसको मैट्रियल कम मिला होगा लिए हट पूरा पोडन होगा है कि क्षिंग तो 275 का ये दिए बिल्कुल करेक्ट तो जिन्होंने यह दिया है वह बिल्कुल सही है यह वाला ओप्शन बिल्कुल सही है कि मोहित तिवारी प्रिया कायल एक प्रजापती लालो कुमार आदो ठीक है सुनी रॉप्सियल कि चलते हैं को स्टेन नंबर 218 पर कि देखिए वही कोश्चन आ गया ना रिवेटेट एस प्लेट को दबा कर जरावत तंग संद्युक्ष बनाने के लिए फ्लूटेट टाइट या फिर फुल रिक याद रहेगा और संदी मैंने पहले भी बताया था अगले कोश्चन पर चलेंगे डी वाला बिल्कुल सही है कि यह चले चले यह ने जले जले आगे चलते हैं जो आपश्चसर का आपल आपर को टोरा कि क्विभिन प्रकार के हेम और चम् बनाते समयंगे म्दाते हैं कि होती है कोई भी हमारे पार धादूप की चाधर है चाधर क्या होती है पतली होती है अगर पतली रहे गए तो किनारा फट जाएगा तो हम लोग क्या करेंगे फट ने इस चादर को क्या करेंगे किनारे को एक बार ऐसे मोड देंगे जब किनारे को मोड देंगे तो क्या होगा चादर का भी किनारा मजबूत होगा अब जल्दी नहीं पटेगा एक कागश लिए लिजिए सिंपल सी रहा है तो तुरण फट जाएगा एक चक्कर उसे ऐसे मोड दे के लिए उसी को मोगों कि लुग बोलते हैं तो इन दोनों को उद्द्र से क्या आता तो इनका काम होता है कि और ताकत में सुधार के लिए स्ट्रेंद में फैदा मिलेगा ना उसकी स्ट्रेंद बढ़ जाएगी तो आपक्षन डी जो लोग कह रहे थे हैं कि 210 का हुए my अब है जोड़ा और सोल्डर के लिए कौन सी धातु की सीट सबसे आतान है प्लेट श्रीट ngay नहीं जोड और सुल्डर के लिए कि दातों कि सबसे आसान है जोड और सुल्डर के लिए कि आप जानते हैं कि हमारे सिटों होता है यहां पर लिखाए किस सीट्प में टरल इस जॉइंड और पिन बनाते हैं और विस पर दोड़ जो होता उस पे रहता है तो इसका मज़र जो टीन प्लेट होगा जो आप्शन ए है यह बिल्कुल सही हो जाएगा याद रहाएगा सोल्डर में टीन आउलेड होता है और यहां पर टीन प्लेट भी है कि सीट मिटल की काम में कौन से दातु बहुत नरम और भारी होती है चली आप जवाब दे रहे हैं जल्दी जल्दी देजिए पहले जवाब देख लेता है आप लोग को तब फिर आगे काम करते हैं ना कि इस प्रूश्ट है कि हमारे पास पंदर मिट्स पंदरा कि दो 17 मिट्स बचा हुआ और कुश्चन कितने हैं हमारे पास लगए 30 कुश्चन है कि कुश्चिस करते जल्दी करने कि 11 बज़े तक खतम हो जाना कि 221 का जवाब देजी आप फटापट 221 सही आरा है सीट मिट्र के काम में कौन से दातू बहुत नरम और भारी होती है तो वह लेड होता है सीसा होता है क्या होता है लेड सीसा जिन्होंने भी आपस ने जिया था वह बिल्कुल परफेक्ट और सही है कौन से दातों के सीट पानी और मौसम के संपर को जेल सकती है जल्दी जवाब देजेगा आप लोग जमाल अद्दीन रसेक गुपाल सुनेल कासीनाथ ठीक है सही जवाब राया आप लोगा कौन सा होगा और संडी ग्यलनाइज जाहरान 222 का जिन्होंने भी डी वाला बताय अगला कोश्चन है रिवेटिंग आप्रेक्शन में ड्रिप्ट का उद्देश से क्या है यह तो मैंने आपको शुरू में बता दिया थे किसली यूज करते हैं दोनों प्लेट के होल को एक सीध में लाने के लिए ऑफन देख लिए रिविट करने के वाले चिद्र को एक किमार राहुल चोधरी मोहित तीवारी सिवेंदर माई क्रेस रंजन ठीक है अगलेस अधी वेटिंग में एक्स के रूप में किनिट टूल का नाम देखिए मैंने आपको पहले ही बताया था कि अगर आगे की यह पतली रहती है तो क्या होगा कॉलकिंग तूल होगा और इसक प्रिजा क्या होता फ्लूड टाइड बनाने के लिक जो बनाने के लिए होता और इसको व्लूरिं जो यहां पर होगा डी वाला यहां सई हो जागा क्या फुल ठीक है तो आप्सट्ट इदिया दोस्तों चॉबिस को बिल्कूल सही है ठीक है आगे चलेंगे अगला कॉस्चन कह रहा है कौन सा थोड़ा रिवेटिंग के लिए प्रयुक्त है उप्यूक्त है आप लोग जानते होंगे बाई जो बाल पिन है मेर होता उपर के इससका बॉल जैसा होता है और रिविट का भी उपर इससा बॉल जैसा बनाया जाता है जो जैसा रहेगा वह सब्सक्राइब काटा जाता है जले जवाब देजिएगा 226 226 लिखिए फिर जवाब देजिए 226 लिखने के बाद तब समझ में आएगा ठीक है ठीक है ठीक है कि डिजिटल रोहित साइट ठाकुर बवाय हरियों सभी है डाटा भी कुछ लोगों का खतम हो जाए रहा है बवाले बिल्कुल सभी है ने सेट रातू के दू किनारों को एक साथ जोड़ते हैं तो बाद जोड़ते हैं बाद छीट रातू के दू किनारों को एक साथ जोड़ा जाता है तो वह स्वेट अमरा क्या कहलाता है सीम ज्वाइंट कहलाता है सीम ज्वाइंट जो लोग 227 का 227 का भी ठीक है यह अंकित सुरेंदर जैसरी हनुमान कासीनाथ रंजन ठीक है आगर पाउडर करूप में सुल्डरिंग के लिए इस्तेमाल किया जाना और फख स्सोंता है जो गर्म करते समय वास्पीस हो जाता है पाउडर करूप में जो हम लोग फ्लस्पीस करते हैं ऐसे सामने फटाफट जाब देजिए उतको एक और नाम से जानते हैं साल्टあम्ोणीक के नाम से जानते हैं किस नामते इसका क्या नाम दिखा हुआ है आपन दी आमोनियम क्लॉराइड जो सुन दी आपको दीखरा है जो संटा यस का मिवलकुल परफेक्ट हैं अमोनियम क्लोर चलिए ठीक है इसका जवाब देजिए आप लोग दिल देशे 229 लिखिए उसके बाद जवाब देजिए 239 रासिक कुनाल संकर अमरेश ठीक है आदित्या मनोरम कासी नाथ ठीक है लच्मन तो यहाँ पर देख रहे हैं एक प्लेट के ऊपर दुसरी प्लेट को चढ़ा के जोड़ा जाता है तो उसे लोग लैप जोईन बोलते हैं तो यहाँ पर भी देखिए आपके क्या लैप सीम है तो आपके जिन्हों ने भी कि कि रिवेट के हेट को च्पाने के लिए आप प्रछेपट से बचने के लिए कंसे रिवेट इउच करते हैं 230 का जवाब देजिए पटापट 230 सुमन कासिनास सभनी प्रियल प्रिया प्रिया सन्नु अम्रेस माई क्रिस एके प्रजापती सिवानी मोर्या ठीक है जिन्हों ने बेर प्रचेपट से बचने के लिए कांटर संग वादा सही किया था आफ रंडी ओ बिल्कूल सही है ठीक है और रिवेट के बीच की निम्तम दिरी क्या होती है बंगिंग क्या होता है आपको कमेंट की जिए तब तक मैं बता देता हूं हलका साब को कि जब एक प्लेट होती तो जो लिप कि बीच की दूरी रखी जाती है एक किमатив सब्सक्पा और अ वह दु अब मैंने ओप टूड़ी रखना आए अब एक श्रें से दूसरे रीव एक हरार साथ यहांदा कर देंगे लिट के पेशना आपड़ा तरह चाहिए तो कि िटना रखना चाहिए तब होता है आपका 3D व्यास का तीन गुना 3D तो आफ्षन देख लिए आप लोग जिन्हों ने भी आप संदिया था 231 पर दो कि बिल्कुल गलत है तह् facilku में किया दाए दो है जो सब्सक्राइब करना वहता उसी मिलिंक करना होता है होना चीए गे तरह आफ चाहिए जिसमें चेल लघा हुआ यहाँ पर सब्सक्राइब करनी तो सबस्क्राइब को लंबियां इस टैनले सिष्टी तो आसान अब याद रहेगा ना इस टैनले सिष्टी कोश्चन में बहुत थो दोनों मिल गया मैच कर गया आप सिआ वह बिल्कुल परफेक्ट है लेक प्वूजन वह पिगलने की कमी यह सई से पिगल के आपस में मिलकूल सही है अगला कोश्चन है यदि नौजल मॉल्टन पूल को चुपता है तो क्या होगा जब हम वेल्डिंग करते हैं तो उसका नौजल होता है यहां पर पिगला हुवा मै पिगल के मैट्रियल आपस मिलते हैं तो उसको क्या करते हैं माल जी दू हो गई यह दुन आपस पिगल करके मिल रहा है और यहां पर हमारा वेल्डिंग हो लार राड तो यह क्या होगा जब यह इसके नजदी का जाए यहां पिगल करके मिल तो मॉल्टन पूल को चूने किया फूछय का इसे सही होगा की मैसी सही कर रहे थे तो एक इस फ्लैस बैट work क्या था यूद्निक होता है कि अवाद करनेका बंद नहीं होता है जो हमारे जुआला बाहर जल लेती है फ्लैस बैक जलना बैक मतलब पीछे मतलब जो हमारा नोजल था उसके अंदर हमारे जुआला जलने लगे तो उसको फ्लैस बैक कहते है वह बैक पैर के समय होने की सम्भावना रहती है ठीक है नेश कोशन पर चलेंगे देखे 235 नमबर इसको देखिएगा आप लोग फिगर को जिल्दी जिल्दी जवाब देजिएगा बहुत ही आसान कोस्टन है फिगर देख करके आप समझ जाएंगे देखिए यहां पर क्या है दोनों कॉर्णर पर जुड़े हैं तो कॉर्णर जॉइंट पर कौन सा कॉर्णर बहुत अच्छी बात है काफी लोगों ने मोनु सिंग ने भी यहां पर बढ़ियां प्रदर्शन किया ठीक है सनी यादो का भी ठीक रहा आप हाफ ओपेन कार्नर जॉइट क्यूंकि थोड़ा सब पिछने ठीक है यह हो गया हमारा और यह हो गया इस टैप से हाफ ओपन है फ को उतक्त करें क्या है जाब देगा फठा फठालो एसी वहनी ट्रांसार्मक्र दो 그 चतिशका लालो कमार आदव का अश्ञार सब्सक्राइब क्या है वह क्या करता है मतलब जो होता है पोल्टेज को करता उख करता है वेडिंग के लिए यह में लौ और Haigh current के जरुवत होती है किसमें वेल्डिंग में ठीक है तो भही कहहरा है कि क्या करेगा हमारा? वेल्डिंग ट्रांस्वार्वार्मार बोल्टेज को लो कर देगा करेंट को हाई कर देगा पहले आप संद में एक आप फिरा नीमन बोल्टेज उच्छे धारा मैं बोल्टेज को कम किया और धारा कोच किया यही का हमार किसका है विल्लिंग टास्फार्मर का है तो ऑप्षन यह बिल्कुल सटी का और सही है अगले कुशन पर चलेंगे अगले का नुपसान क्या है थे कि पुछ रहा है एक विल्लिंग टास्फार्मर का नुपसान क्या होता है में अगले कि जली जली किजिए आप फिर आगे बढ़ते हैं आधित कुमार अकलेश विसकर्मा अमरेश कुमार उज्जोला इस्टडी ठीक है दूस्ता सैंतिय सवाब देजिए सही आ रहा है ठीक है क्या होता है यह जो होता है अलाव धात्वों के लिए उपयोग नहीं होती है मतलब एसी विलिंग टांफरमर के दौरा नान फिरस मेटल का विलिंग नहीं किया जा सकता यह इए अगले कोशन पर चलेंगे तो आपको पहले भी पता होगा जब पहले के जमाने में बिजली इतनी सुटेबल सबके पास उपलब नहीं थी इतनी आसानी से को अगले कोई सब्सक्राइब करें लेक्न में बहतर रूस्पाइब तो इस इतनी दो कोई में अनुझे एक पैने मीजन नियुक्त उपें तो दो और ने के को जए घौँ पें बेल्यों इसका चबदिए एक्ट करेक्ट ने अनुग भी तो कुछन से लें बहुट में बैसे को प्रदान करती है बहतर उस्मा बित्र प्रदान करती है 249 के फटाफ़ जवाब देजिएगा सुनू प्रजापती है सिवेंदर है काजल कुमारी है सागर है सन्नी है ठीक है यहां पर जो लोग आप्षन दे रहे हैं आर्क वेलिंग वाला ना बेहतर उस्मा में आप्षन 249 का यह इतने लोग है वह बिल्कुल पर्फेक्त है और बिल्कुल सही है तो 249 आगे कुश्चन चले लेंगे होगम्हें अन्फर किस रग बिल्कुल सही कर लेंगे बहुत स对led कुनाल सुमन ठीक है कνसीना कुनाल ओम कुमार वी क्रियेशन ठीक जो आब आ रहा आप लोग का देखिए सिटलीन के लिए क्या मैरून कलर काला किस के लिए होता है ऑक्सीजन के लिए होता है ऑक्सीजन के पुस्ता तो काला सही कर देते ब्लू कप करते हैं ब्लू करते हैं अक्री है इसके लिए इनर्ट गैस इनर्ड गेस जो अपक्रीगेस होती है जैसे हिलियाम, नियान, आरगान, रिप्टान, जेनान, रेडान यह जो भी हमारी है अपक्रीगेस यहां और इनका जो सिलिंडर होता हुआ ब्लू कलर का होता है ठीक है तो यहां पर हमारा कहा रहेगा अपन डी रहेगा 240 का जितने इसमें जो हमारा इलेक्ट्रोड होता है ना जो फिलर राड होता है यह 30-40 डिग्री पर रखा जाता है जब कि जो हमारी ब्लो पाइप होती है वह रखी जाती है साथ डिग्री ब्लो पाइप का और 30 डिग्री फिलर राड का तो यहां पर देखिए 60-70 होता तो इसमें का पहला उटा लिया या भी 30-40 होता तो इसमें का भी पहला उटा लिया तो यह उप्शन में भी दिया है है 60 और 30 मतला उप्शन वाला हमारा बिल्कुल सहीए 241 का एग चलेंगे साथ करता है कि बाई करेंट की सेटिंग हम कि साब से कम ज्यादा करेंगे विल्डिंग की दवरान वह किसपे डिपेंड करता है किस पर निर्भर करता है जल्द जल्द जवाब देजे 2242 अमरेस राओ जवाब मनुरम ठीक है मीना किंग तो यहाँ पर क्या होगा हमारो इलेक्ट्रोड के ब्यास पर डिपेंड करेगा और उसी पर डिपेंड करेगा हमें करेंड की मात्रा किस नहीं रखनी है ठीक जिन्होंने में डिया बिल्कुल सही था अगले कोशन पर चलेंगे कि दोसती डालीज त्रांफार्मर में वेल्डिंग के लिए उसी भी क्या है जो मुख्या पूर्ति बोल्टेज को कम करता है तो कि प्रण्फार्मर नहीं या इस्टेप डाउन रहेगा क्योंकि आपको मालूम है वेल्डिंग की दोराग हमें कम वोल्टेज हाई करेंड अधर जाता कि जड़ूत में हो थी है वो लोग श्टेब डाउन घ्र करते है ठीक है उसमें नहीं कितना करता है आप उर्ति को कम करता है तो 40-100 डोल्ट मैंने आपको पहले बताया था बोल्टेज को कितना रखता है चाली से 100 बोल्ट के करीब रखता है जबकि करेंड कि लि बिल्कुल परफेक्ट है का फिर उने आप पे सही जवाब भी दे दिया अब तक सनी आदो ने फिर सांदरा जवाब दिया बिल्कुल सही उजोला भी क्रियेशन ठीक है अगला कुश्चन है कौन्सी वेल्डिंग मसीन जो सभी प्रकार के इलेक्ट्रोट का उप्योग करके लव और धात्वों की वेल्डिंग के लिए दोनों क्या पुर्ति करने के लिए डिजान की गई है मतलों फेरस और नन फेरस के लिए काम आ जाएगा तो ऐसी हमारा जो है वेल्डिंग मसीन बनाई के थी जो सबसे बढ़िया परफेक्ट है दुआ है आपका ऑप्शन ए 244 का है जितने लोगों ने दिया और एक्टी फायर सेट बिल्कुल सही है रेक्टी फायर सेट ठीक नेस कुश्चन पर लएंगे ताब आप अगला देखिए जाकते रहूं सह जी दिखायां को यहां पर है इसको खीश करके बहार कर दे रही है तो यहां पर ऑफ्सन नीकासवानी फ्यूज और गैसों को पकड़ती है मतलत जो गैस हो गहरे है इनको खीच करके बहार कर देती होती ऐसा सब्सक्राइब तो ऑफन डी जो देराए बिल्कुल सही है 245 का ऑफन डी काफी सारे लोगों ने आप ऑफन डी दे रखा है ठीक है अगला कुश्चन आपके सामने है छोड़ा छोटा करूं मैं आपको पूरा दीख सके ठीक एक्स की रूप में चिनित भाग का नाम यह नीची जो है यह हमारा कि छोटा सिलेंडर दिख रहा है मतला यह सिलेंडर के सिलेंडर की जो फटने से बचाए पलग होता कि जब तंपरिचर बढ़ेगा तो यह सुछचा प्लग यहां फिगल जाए-गा वाए मंदल में रिलीज कर देगा जिससे की सिलेंडर भटेगा नहीं तो वह है ऑस्तों ध यह जो लोग सही कर रहे हैं बिल्कुल सही है अगला कुस्चन है वेल्ड दिसा में उत्पन हो ले बिकृति का क्या नाम है जवाब दिएगा आप लोग फटापड प्रिया कायल ठीक है राहूल काजल कुमारी जमलुदिन अंसारी जिते अंदर सौरब कह रहे हैं गुट नाइट वाइट तीन क्यूस्चन नावर्व पचाया पूरा करके जाए तीन क्यूस्चन बदें कि जिसा में पक्रिति उत्पन होता है तो इसको क्या उससी दिसा में इस सिधा उत्पन हो जा घूसको लॉंगी ट्रिस्टेशन बोलते हैं हम लोग जो मैं चिए चौन अ काम किनारव कोंगती है विल्लिक करते हैं उसके किनारों कोंग थ्विल करके हैं अब धाउन कोंगती ही तोछन सब्सक्राइब कते हैं तो यूज नाता है यतकर दीटी दना ना चुल है भी आप लोग के साथ ही हूँ मैंने भी खाना नहीं खाया है ठीक है जिबकि आपके सामने लगातार मैं दीख रहा हूंगा साथ बज़े से लोग लाइब है तो मुझे भी जल्दी ऐसा नहीं है ठीक है बस दो क्वेश्चन रह गए हैं बस फटा-फट करते हैं फिर आप हो मंजील नजदीक है आकरती में दिखाएंगे वेल्दिंग दोस यहां पे वेल्दिंग दोसे पुछ रहा है कौन सा वेल्दिंग दोस है फटा-फट कमेंड कीजिए खतम करते हैं हम लोग 249 विमल का एंसवर यह आ चुका है संजे का भी यह आ चुका है कमल्दीप का भी आपने चाब्यों को सिलेंडर से क्यों नहीं अटाय जाता है भाई वेल्दिंग जब हम कर रहे होते हैं तो मुषों सिलेंडर की चाभियों को सिलेंडर से क्यों नहीं घ्राइया जाता है किनो लिग सामने आजाए हैं जो से लोग यह ważne कोई लिंग करते समय सीलेंडर की चाभियों से क्यू नहीं अटाते हैं क्योंकि jane कभी कुछ गरबर हुझाff करना है तब तक तो आप पुरा ब्लास के जाएगा ना आग मांग हो जाएगा जो कहते हैं कि आप की मामले में जल्दी से बंद करने के लिए सिलिंदर के साथ में चावी कर रखते हैं और अब आप देख रहे होंगे हमारा 250 पुश्चन पूरा कम्प्लीट हो चुका है और जो लोग लास तक बने रहे हैं उनका बहुत बहुत धन्यवाद और साथ में हम तो इतनी बार लेते हैं उठे हैं टाइम काटना लिकिन एक जो प्रॉमिस था कि वो मैराथन मैराथन मतलब यही होता है एक दम मंजील तर पहुचा हो जानी पूरा एक सेमेस्टर खतम करते हैं अगर दिन का टाइम होता तो साहत पूरा फर्स्टियर आपका खतम कर देते लेकिन वो साहत ज्यादा बहुत से पच्छोड डेटा खतम हो गया तो आप लोग अपना डेट यही मतलब है असली मैराथन का असली मैराथन माइक में असल बोला जाता है आपको फिटर, अलगातार साथ बज़े से खानी लगातार, 11 बज़े तक लगे हुए, बीना खाना खाये, क्यों लेक बारवानी पी हैं, आप लोग के साथ लगे हुए है, ये होती है महराथ है आपको फिटर का भी हो गया है, लेकरतिन का भी है, और बहुत लोग पूछे भी है, कि इसाथ लिवारी है, आए तो मेरा वन सौर्ट वीडियो गाए, इस एक हफ्ते तक कोई और वीडियो मत देखे, अपना रिचार्ज डबल कर लीजे, एक हफ्ते के दोरान आप क्या मिलेग आपको मिलेंगे, असली मेराथन, आपके अपने चनल, Global IK ABC के साथ चलते हैं, हम लोग भी खाना खाने, खाली बैठे हुएते हैं, खाना नहीं खाया है, तो सनी सर गया है, बंद करने, कमेंट करने गया है, नहीं, बंद करने हैं, तो आज के लिए इतना ही, इतना ही, कर दोते हैं, हुआएब लिएगा कर दá पी इतना ही, अट्वेान करणिसे अब्सितरी का का दुर बाचर के लिए आ घरभी साइक रवद मिलेंगे, बंद कर दोते हैं, तो सुझे अएगा हैं, तो सुझे शो सुझे मेंगे, हैं जड़ दो नहीं कर वदो दर विएमें जु झाल